हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel GS from basics में। आज हम लेके आए हैं indian geography का क्विक रिवीजन। तो जिनका भी एग्ज़ाम है तो वो ये वीडियो पूरी अंत तक देखें। इसमें पूरा कंप्लीट भारत का भूगोल हमारा indian geography शामिल किया गया है और इसमें जितने भी हमारे इम्पोर्टेंट सारे ही टॉपिक हैं और उनसे जो जो क्वेश्चन बन सकते हैं उन सभी मेन मेन टॉपिक्स को हमने शॉर्ट्स में पूरा करने की कोशिश की है। तो जिसका भी एग्ज़ाम है वो ये वीडियो ज़रूर देखें और आप अंत तक देखें, और अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को शेयर ज़रूर करें, लाइक करें, कमेंट करें। तो चलिए शुरू करते हैं हमारी वीडियो indian geography की। तो भारत की बात आती है तो भारत अगर देखा जाए तो भारत प्राचीनतम कौन से भूखंड का भाग है? तो भारत अगर देखा जाए प्राचीनतम गोंडवाना लैंड का भाग है। इसके अलावा अगर हम बात करें भारत कौन से गोलार्ध में स्थित है, तो भारत उत्तर पूर्वी गोलार्ध में स्थित है। भारत को जो india नाम दिया है वो किसने दिया है? यूनानी या ग्रीक लोगों ने दिया है। हिंदुस्तान नाम अरबी या ईरानियों के द्वारा दिया गया था। इसके अलावा भारत का नाम जम्बूद्वीप है, जम्बूद्वीप या पेनिनसुलर भी बोलते हैं, जो कि पानी में लटका हुआ भाग नीचे दिखाई देता है। इसके अलावा भारत का जो क्षेत्रफल है, कुल क्षेत्रफल है बत्तीस लाख सतासी हज़ार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर। भारत विश्व का सातवां सबसे बड़ा देश है और अगर देखा जाए यह विश्व का लगभग 2.4% भाग पर स्थित है। जनसंख्या की अगर हम बात करें तो जनसंख्या के मामले में भारत इस समय करंट में चीन को भी पीछे करते हुए भारत इस समय पहले स्थान पे है। और अभी पुराने आंकड़ों के हिसाब से अगर देखा जाए भारत में कुल विश्व की जो जनसंख्या है उसका अगर देखा जाए साढ़े सत्रह परसेंट निवास करती है। तो कहीं कहीं 17.5 भी है और कहीं कहीं 17.4 भी है। नए आंकड़े आएंगे तो हो सकता है उसके आधार पर आंसर बदल जाए। नेक्स्ट है, आगे हमारा इसी में आता है भारत का अक्षांश और देशांतरीय विस्तार। तो भारत का जो अक्षांशीय विस्तार है वो 8 डिग्री 4 मिनट उत्तरी अक्षांश से कन, जो कि कन्याकुमारी है, यहाँ से लेकर अगर देखा जाए 37 डिग्री 6 मिनट उत्तरी अक्षांश तक है। तो अक्षांशीय विस्तार उत्तरी अक्षांश 8 डिग्री 4 मिनट से 37 डिग्री 6 मिनट उत्तरी अक्षांश तक। इसके अलावा देशांतरीय विस्तार 68 डिग्री पूर्वी देशांतर से लेकर 97 डिग्री 25 मिनट पूर्वी देशांतर तक इसका देशांतरीय विस्तार है। इसके अलावा भारत के कुछ हमारे बिंदु आते हैं। सबसे पूर्वी बिंदु केबीतू अरुणाचल प्रदेश में, सबसे पश्चिमी बिंदु गौर माता गुजरात में है, सबसे उत्तरी बिंदु इंदिरा कॉल लद्दाख में है, कासे कॉल और कासे कश्मीर आप याद कर सकते हैं, उसमें आपको कंफ्यूजन नहीं होगा। उसके बाद हमारा दक्षिण में दो बिंदु हैं, एक तो हमारा काउंट होता है, एक तो हमारा अगर देखा जाए मुख्य भूमि का काउंट होता है कि भारत की मुख्य भूमि का कौन सा है और भारत का अगर देखा जाए दक्षिणतम बिंदु कौन सा है।
तो अगर ऑप्शन में दोनों दिए हैं तो आप ये ज़रूर देख लें कि भारत की मुख्य भूमि का पूछा है या भारत का दक्षिणतम पूछा है। अगर मुख्य भूमि पूछेगा तो आंसर होगा कन्याकुमारी तमिलनाडु, और भारत का अगर दक्षिणतम पूछेगा तो आंसर होगा पिगमेलियन, इंदिरा पॉइंट या पार्सन पॉइंट, और ये हमारा ग्रेट निकोबार यानी अंडमान निकोबार पे है। नेक्स्ट देखते हैं भारत की स्थलीय सीमा। भारत की स्थलीय सीमा की अगर हम बात करें तो भारत की जो स्थलीय सीमा है वो टोटल अगर देखा जाए सात देशों से लगती है, और अगर हम बात करें तो 16 प्लस दो राज्यों से लगती है। 16 राज्य हैं और दो हमारे यूटी हैं, जो जम्मू कश्मीर और लद्दाख हैं तो यूटी है हमारे। अब एक हमारा म्यांमार इधर लग रहा है, दूसरा बांग्लादेश, तीसरा भूटान, चौथा नेपाल, पांचवा चीन, छठा अफगानिस्तान और सातवां पाकिस्तान। और इन्हीं के अगर देखा जाए सीमा पर अगर कोई स्थित है तो यहाँ पर गुजरात, राजस्थान, पंजाब, जम्मू कश्मीर, लद्दाख, हिमाचल, उत्तराखंड, फिर इधर अगर देखा जाए यूपी, बिहार, फिर इधर पश्चिम बंगाल और सिक्किम, और फिर यहाँ हमारा सेवन सिस्टर आती है। अब इसके अलावा अगर हम बात करें कि स्थलीय सीमा की लंबाई कितनी है तो वो है पंद्रह हज़ार एक सौ छः किलोमीटर। और अगर हम बात करें कि जो हमारी तटीय सीमा है तो तटीय सीमा की अगर बात करें तो भारत की जो तटीय सीमा है, तटीय सीमा अगर देखा जाए तटीय राज्य कितने हैं, नौ, पश्चिम में पाँच राज्य हैं और पूरब में चार राज्य हैं। और तटीय सीमा कुल अगर हम बात करें तो साढ़े सात हज़ार है, लगभग सात हज़ार पाँच सौ सत्रह किलोमीटर, जिसमें आपका अगर देखा जाए इकसठ सौ तो मुख्य भूमि की है, जो हमारी मुख्य भूमि है यानी गुजरात से लेकर पश्चिम बंगाल, और लगभग चौदह सौ अगर देखा जाए उसमें अंडमान निकोबार और लक्षद्वीप की शामिल की है, और ये लगभग अगर देखा जाए आपकी साढ़े सात हज़ार के आसपास बैठती है। अब इसमें पूर्व में चार राज्य स्थित हैं, आपका तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल। पूर्व पश्चिम में आपके पांच राज्य हैं, गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक और आपका केरल। ये सब अरब सागर में है और इधर बंगाल की खाड़ी में। गुजरात की सीमा सबसे ज़्यादा लगती है और गोवा की सीमा सबसे कम लगती है। और दूसरा सर्वाधिक अगर सीमा वाला है तो वो है आंध्र प्रदेश। ये क्वेश्चन भी आजकल काफ़ी पूछा जा रहा है, तो आंध्र प्रदेश का नाम भी आपको याद रखना है। अब यहाँ से हमारा आ जाता है पड़ोसी देश से। यहाँ से पैट के एग्जाम में तीनों बार आपके क्वेश्चन आए सिर्फ इसी टेबल से। तो पड़ोसी देश हमारे साथ कौन-कौन से? बांग्लादेश। बांग्लादेश की सबसे ज़्यादा सीमा लगती है लगभग चार हज़ार छियानवे किलोमीटर, इसे पांच राज्य लगते हैं, पश्चिम बंगाल, असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम। चीन, चीन से अगर हम देखें तो चीन से अगर बात आती है तो इससे लगभग चौंतीस सौ अट्ठासी किलोमीटर पांच राज्य लगते हैं, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम, अरुणाचल, लद्दाख। देखिए इन्हें अगर आप रटने की कोशिश करेंगे तो ये आपको याद नहीं होंगे, आप इन्हें समझ के अगर करेंगे तो इधर से अगर देखा जाए गुजरात है, गुजरात के ऊपर राजस्थान है, राजस्थान के ऊपर पंजाब है, पंजाब के ऊपर अगर देखा जाए तो जम्मू कश्मीर, जम्मू कश्मीर के ऊपर अगर देखा जाए लद्दाख, लद्दाख के इधर आएंगे हिमाचल, इधर हमारा अगर देखा जाए उत्तराखंड, फिर आएगा यूपी, उसके बाद में बिहार, फिर आएगा पश्चिम बंगाल और फिर आएगा सिक्किम और फिर सेवन सिस्टर। सेवन सिस्टर याद रखने के लिए आप याद रखें कि अरुण और नाग और मणि और मजे, मजे से है मिजोरम, इधर है त्रिपुरा और अगर देखा जाए मेघ और अगर देखा जाए असम। अब यहाँ पर अगर देखा जाए, अगर आप इस तरह से याद करेंगे तो आपको आसानी से याद हो जाएगा। अरुण एक बंदा है जिसके पास नागमणि है, उसके आगे मजे, और आसमान में उस समय बादल थे कितने, तीन, तो मेघ मतलब बादल और मतलब तीन अगर देखा है त्रिपुरा। तो असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम, मणिपुर, नागालैंड, अरुणाचल। अब इधर के चार हमारे लग रहे हैं म्यांमार से, और ये वाले हमारे अगर देखा जाए पांच लग रहे हैं बांग्लादेश से। तो बांग्लादेश के पांच हो गए, पश्चिम बंगाल, असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम। चीन के साथ में अगर देखा जाए, चीन के साथ आपका लद्दाख हो गया, इसके अलावा हिमाचल हो गया, उत्तराखंड हो गया, फिर हमारा आपका सिक्किम हो गया और अरुणाचल हो गया। तो टोटल अगर देखा जाए चीन के साथ हो गए पाँच। पाकिस्तान के साथ हमारे पाँच हो गए, जम्मू कश्मीर हो गया, लद्दाख हो गया, पंजाब हो गया, राजस्थान हो गया और गुजरात हो गया। तो इधर भी पाकिस्तान के साथ पाँच हो गए हमारे। नेपाल के साथ हमारे पाँच हैं, उत्तराखंड, यूपी, बिहार, पश्चिम बंगाल और सिक्किम। तो नेपाल के साथ हमारे पांच राज्य हो गए। म्यांमार, म्यांमार के साथ मैंने अभी आपको बताया चार राज्य, अरुणाचल, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम। भूटान, भूटान के साथ चार राज्य, सिक्किम, पश्चिम बंगाल, असम और अरुणाचल। तो ये चार राज्य हो गए सिक्किम के साथ। अगर देखा जाए भूटान के साथ, इस साइड हमारा जो भूटान लगता है, अफगानिस्तान के साथ केवल एक ही लगता है हमारा लद्दाख वाला एरिया। तो अगर आप इस तरह से याद करेंगे तो ये याद हो जाएंगे। और यहाँ से आपको हमेशा ही अगर देखा जाए एग्जाम्स में क्वेश्चन देखने को मिलता है और पैट में तीनों बार यहाँ से क्वेश्चन आया है। तो सबसे कम सीमा अफगानिस्तान की लगती है और सबसे ज़्यादा सीमा बांग्लादेश की लगती है। नेक्स्ट है हमारी कुछ लाइनों के नाम है, जैसे मैकमोहन रेखा china के साथ लगती है, डूरंड रेखा अफगानिस्तान के साथ लगती है, रेड क्लिफ रेखा पाकिस्तान के साथ लगती है। भारत की अगर देखा जाए जलीय सीमा की बात करें तो भारत की तीन जलीय सीमा है, यानी पानी में आप कहाँ तक जा सकते हो। तो पहली है प्रादेशिक जलीय सीमा बारह नॉटिकल मील, दूसरी है संलग्न क्षेत्र सीमा चौबीस नॉटिकल मील और अनन्य क्षेत्र सीमा तीसरी है दो सौ नॉटिकल मील, और एक नॉटिकल मील में लगभग वन पॉइंट एट किलोमीटर के आसपास होता है। और इधर त्रिपुरा की एक सीमा लगती है शून्य रेखा, तो त्रिपुरा की जो बांग्लादेश के साथ सीमा लगती है उसको बोलते हैं शून्य रेखा। नेक्स्ट है फिर हमारा कर्क रेखा। कर्क रेखा अगर बात करें तो कर्क रेखा भारत के आठ राज्यों से होकर गुजरती है। तो आठ राज्यों की ट्रिक आपको पता ही है। यहाँ पर अगर देखा जाए मित्र पर गमछा झार, तो मिजोरम, त्रिपुरा, पश्चिम बंगाल, राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और झारखंड। अगर थोड़ा एडवांस क्वेश्चन अगर इससे आता है तो ये पूछ लेता है कि सर्वाधिक कौन सा है, तो गुजरात। उसके बाद सबसे कम कौन सा है, तो यह है राजस्थान, फिर है आपका मध्य प्रदेश, फिर है छत्तीसगढ़, फिर झारखंड, फिर पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। अब ये हमारे अगर देखा जाए तो ये हमारे हो गए आठ राज्य। इधर से सबसे पूर्वी राज्य अगर कोई है तो मिजोरम है, इधर से सबसे पश्चिमी राज्य अगर कोई है तो गुजरात है। तो कर्क रेखा यानी साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश, इसके इधर वाला जो यानी उत्तर वाला भाग है ये उपोष्ण कटिबंध में आता है, और अगर बात आती है दक्षिण वाला भाग तो ये हमारा साउथ वाला जो भाग है वो उष्ण कटिबंध के अंतर्गत आता है। ये भी आपको याद रखना है कि कर्क रेखा आठ राज्यों पे सबसे ज़्यादा, सबसे कम पूरब में, पश्चिम में, और बाकी नॉर्मल क्वेश्चन अगर आता है तो आप इस ट्रिक से भी याद रख सकते हो, मित्र पर गमछा झाड़। मिजोरम, त्रिपुरा, पश्चिम बंगाल, राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और झारखंड। तो ये नाम आपको याद रखने हैं। नेक्स्ट है हमारा अगर देखा जाए तो हमारी आती है अगली जो आती है साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा, या इसको हम बोलते हैं भारतीय मानक समय रेखा, और ये भारत के पाँच राज्यों से होकर गुजरती है। तो इसमें अगर देखा जाए यूपी, इसके अलावा एमपी और हमारा छत्तीसगढ़, और अगर देखा जाए उड़ीसा और फिर आंध्र प्रदेश, तो पाँच राज्यों से होकर गुजरती है। और ये इलाहाबाद के नैनी या मिर्ज़ापुर से होकर गुजरती है। और छत्तीसगढ़ राज्य में अगर देखा जाए ये कर्क रेखा को के काटती है, इंटरसेक्शन करती है। तो कर्क रेखा और भारतीय मानक समय रेखा कहाँ काटती हैं, तो छत्तीसगढ़ राज्य में एक दूसरे को काटती हैं। और भारत के लगभग जो सबसे पश्चिमी बिंदु है गौरमाता और सबसे पूर्वी बिंदु है किबिथू, इनमें लगभग जो समय अंतराल है वो कितना है, लगभग दो घंटे का समय अंतराल है। उसके बाद सेवन सिस्टर, सेवन सिस्टर के बारे में भी मैंने बताया था। अरुण एक बंदा है जिसको मिली नागमणि, उसके आ गए मजे। और अगर देखा उस दिन आसमान में मेघ मतलब बादल थे कितने, तीन मतलब त्रिपुरा। तो ये सेवन सिस्टर आपको याद रखनी है। और असम अगर देखा जाए इन सभी सेवन सिस्टर में सबसे बड़ा और सभी के साथ सीमा साझा करने वाला राज्य है। सोनभद्र अगर देखा जाए तो देश का एकमात्र ऐसा जिला है जो चार राज्यों के साथ सीमा साझा करता है, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड और इस साइड से बिहार। तो सोनभद्र देश का एकमात्र जिला है जो चार राज्यों के साथ सीमा साझा करता है। अगर हम बात करें नीचे हमारा अगर देखा जाए तो बात आती है पांडुचेरी की। तो पांडुचेरी की तीन बस्तियां हैं, एक है यनम आंध्र प्रदेश में, एक है माहे केरल में, एक है कराईकल ये, और मूल पांडुचेरी तमिलनाडु में। तो यही क्वेश्चन आ जाता है कि माहे, यनम और कराईकल ये क्या है, तो ये केंद्र शासित प्रदेश पांडुचेरी की बस्तियों के नाम है। तो ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट आता है हमारा अगला टॉपिक। इसमें एक क्वेश्चन और आप याद रखना कि भारत का जो औसत समुद्र तल है अगर भारत का औसत समुद्र तल मापा जाता है तो ये आपका चेन्नई से मापा जाता है। और भारत का सबसे नीचा स्थान अगर कोई है तो वो है केरल का कुट्टूनाड, ये भी आपको याद रखना है। तो केरल का कुट्टूनाड भारत का सबसे नीचा स्थान है और औसत समुद्र तल का मापन चेन्नई से होता है। नेक्स्ट आते हैं हमारा इसी में भारत के भौतिक राज्य। तो भारत के चार भौतिक राज्य हैं, उत्तर का पर्वतीय क्षेत्र, उत्तर का विशाल मैदान और प्रायद्वीपीय पठार और तटीय मैदान एवं द्वीप समूह। अब इसी में हमारा पहला आता है उत्तर का पर्वतीय क्षेत्र। अब उत्तर का जो हमारा पर्वतीय क्षेत्र है तो यहाँ पे बड़ा ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, यहाँ पे हम इसी के बारे में बात करेंगे, उत्तर का पर्वतीय क्षेत्र। अब ये जो बना है यहाँ पर हमारी एक प्लेट थी इंडियन प्लेट और एक प्लेट थी यूरेशियन प्लेट। जब ये दोनों आपस में टकराई तो यहीं पर एक आपका इस साइड बना है पठार और इधर बना है हिमालय जो है ट्रांस हिमालय, और धीरे धीरे फिर इसी से ग्रेट हिमालय, मिड हिमालय, शिवालिक हिमालय बने। अब यहाँ पामीर का पठार है, पामीर के पठार से ही उत्तर का पर्वतीय क्षेत्र विकसित हुआ है। चीन में एक श्रेणी गई है तुएनशांग, तिब्बत में एक श्रेणी गई है कुनलुन, और तिब्बत वाली काफ़ी इंपॉर्टेंट है, पेपर में पूछी जाती है। और इधर एक पाकिस्तान में गई है हिंदुकुश पर्वत पाकिस्तान, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब जम्मू कश्मीर से लेकर इधर नामचा बरवा तक ये पर्वत फैला हुआ है हिमालय, और ये अगर देखा जाए कुछ इस टाइप से है, यानी ईस्ट में थोड़ा पतला है और अगर देखा जाए पश्चिम में अगर देखा जाए तो ये चौड़ा है। तो कई बार क्वेश्चन आता है कि हिमालय अगर देखा जाए पूर्व की अपेक्षा पश्चिम में अधिक चौड़ा है या पश्चिम की अपेक्षा पूर्व में कम चौड़ाई है, तो ये स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन भी आते हैं। भारत में हमारा ट्रांस हिमालय आ गया, ट्रांस हिमालय में हमारी काराकोरम, लद्दाख और जास्कर है। महान हिमालय, फिर मिड हिमालय, फिर शिवालिक हिमालय। यहाँ पर क्वेश्चन जो आता है वो डायरेक्शन वाला आता है कि आपका डायरेक्शन अगर देखा जाए तो इधर है नॉर्थ और इधर है साउथ, इधर ट्रांस हिमालय, फिर ग्रेट हिमालय, फिर मिड हिमालय और फिर शिवालिक हिमालय। तो इसमें ही पूछ लेता है कि महान हिमालय के उत्तर में या महान हिमालय के दक्षिण में, और सिद्धांत कौन सा है, प्लेट विवर्तनिकी सिद्धांत। और हिमालय का निर्माण जो हुआ है वो कब हुआ है, टर्शरी काल में हुआ है। ये दोनों बातें आपको याद रखनी है। नेक्स्ट, नदी घाटी के आधार पर, ये तो जैसे पामीर के पठार पे प्लेट विवर्तनिकी सिद्धांत के अनुसार था। अब नदी घाटी के अनुसार अगर हम बात करें तो सिंधु, सतलज, काली, तीस्ता और दिहांग। तो सिंधु से सतलज के बीच में पंजाब या कश्मीर हिमालय, इसकी सबसे ऊंची चोटी केटू या गॉडविन ऑस्टिन या गौरी नंदा पर्वत है। सतलज नदी से काली नदी तक इसको बोलते हैं कुमायूं हिमालय, और इसकी सबसे ऊंची चोटी है नंदा देवी उत्तराखंड में। काली नदी से तीस्ता नदी तक अगर देखा जाए तो नेपाल हिमालय, और नेपाल हिमालय की सबसे ऊंची चोटी है माउंट एवरेस्ट। तीस्ता नदी से दिहांग नदी तक असम हिमालय, जिसकी सबसे ऊंची चोटी है नामचा बरवा। तो ये नदी घाटी के आधार पर भी आपको याद रखना है।
और ये आता है हमारा क्रम, मैंने अभी जैसे क्रम की बताया था, तो उत्तर से दक्षिण के क्रम में हिमालय, काराकोरम, लद्दाख, जास्कर, महान हिमालय, मध्य या लघु हिमालय या शिवालिक हिमालय। तो दिशाओं से आपको याद रखना है, महान हिमालय के उत्तर में ये जो हमारा पूरा ट्रांस हिमालय, महान हिमालय के दक्षिण में लघु हिमालय, या लघु हिमालय के उत्तर या दक्षिण, या शिवालिक के उत्तर या दक्षिण, क्योंकि शिवालिक के दक्षिण में अगर देखा जाए इधर आएगा भावर और तराई क्षेत्र, तो शिवालिक का भी याद रखना है, शिवालिक के दक्षिण में क्या है, भावर या तराई क्षेत्र। अब हिमालय से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट बात करते हैं हम यहाँ पे, जो मेन मेन बातें। ट्रांस हिमालय, ट्रांस हिमालय की हमारी तीन श्रेणी है, काराकोरम, लद्दाख, जास्कर। ट्रांस हिमालय इयोसीन काल में बना था, इसका ज़्यादातर भाग तिब्बत में है तो इसे तिब्बतियन हिमालय कहते हैं। इधर काराकोरम, लद्दाख, जास्कर, ये शॉर्ट में लिख दिया काराकोरम, लद्दाख, जास्कर, और कैलाश श्रेणी इसकी प्रमुख श्रेणी है। केटू अगर देखा जाए, केटू कह लीजिए या इसका नाम है गौरी नंदा पर्वत, या एक नाम और है गॉडविन ऑस्टिन, ये इसी के ही नाम है और ये भारत की सबसे ऊंची चोटी है और यहीं पर सबसे तीव्र ढलान वाली चोटी है राकापोशी। यहीं पर सबसे बड़ा ग्लेशियर है सियाचिन। इसी की काराकोरम श्रेणी को उच्च एशिया की रीढ़ या इसको इंग्लिश में बोलते हैं बैकबोन ऑफ हाई एशिया बोलते हैं। और सिंधु नदी यहीं पर भारत का सबसे गहरा गार्ज बनाती है, बुंजी गार्ज लद्दाख में। तो लद्दाख श्रेणी को काटकर ये भारत का सबसे गहरा गार्ज बनाती है बुंजी गार्ज। हिमालय में तीन हिमालय, महान हिमालय, लघु हिमालय और शिवालिक हिमालय। महान हिमालय को वृद्ध हिमालय या ग्रेट हिमालय भी बोला जाता है। इसका निर्माण ओलिगोसीन काल में हुआ था और अगर बात करें इसे हिमाद्र कहते हैं क्योंकि ये हमेशा बर्फ से ढका रहता है और इसकी हाइट लगभग इकसठ सौ मीटर है। और अगर हम बात करें इसकी सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट है, जिसे नेपाल में सागर माथा कहते हैं और यहाँ पे भोटिया या भूटिया जनजाति निवास करती है। इसके अलावा लघु हिमालय या मध्य हिमालय, इसका निर्माण मायोसीन काल में हुआ था और इसकी जो औसत ऊंचाई है वो पैंतालीस सौ मीटर है। यहीं पर करेबा, करेबा केसर की खेती के लिए जम्मू कश्मीर में मैदान है। मर्ग घास के मैदान है। बुग्याल और पयार उत्तराखंड में घास के मैदान है, जबकि मर्ग आपके जम्मू कश्मीर में घास के मैदान है। इसी की एक श्रेणी है धौलाधर। तो धौलाधर अगर देखा जाए तो ये महाभारत नाम से जानी जाती है नेपाल में। तो भारत में धौलाधर बोलते हैं और नेपाल में इसको महाभारत बोलते हैं। शिवालिक हिमालय या बाह्य हिमालय, शिवालिक हिमालय की जो उत्पत्ति हुई है वो प्लायोसीन काल में हुई है और ये लगभग अगर देखा जाए 900 से 1200 मीटर इसकी ऊंचाई है। यहाँ पर घाटियाँ मिलती हैं दून और द्वार, जैसे देहरादून और हरिद्वार, और यहाँ द्वार मिलते हैं। ये चाय की अगर देखा जाए चाय के मैदान होते हैं तो उन्हीं स्थलाकृतियों को द्वार बोलते हैं। अब इसमें याद रखने वाली बात, आप इसे याद रख सकते हैं ई ओ एम पी करके याद रख लें कि इओसीन ई से हो गया, इओसीन में ट्रांस हिमालय, ओ से ओलिगोसीन मतलब ग्रेट हिमालय, एम से अगर देखा जाए मायोसीन मतलब मिड हिमालय, और पी से प्लायोसीन यानी शिवालिक हिमालय। तो ये काल आपको याद रखना है। इसके अलावा अगर हाइट की बात करें तो शिवालिक की आप याद कर लीजिए लगभग 1500 के आसपास, और पंद्रह तिया पैंतालीस और पंद्रह चौक साठ। तो अगर आपको एग्जैक्ट इकसठ सौ या पैंतालीस सौ या नौ सौ से बारह सौ याद ना हो तो आप पंद्रह, पैंतालीस और साठ याद कर लें, और पंद्रह से कम ही है यानी नौ सौ से और बारह सौ, इसकी पैंतालीस ही है और इसकी अगर देखा जाए छः हज़ार से थोड़ी ज़्यादा यानी इकसठ सौ। उत्तर पूर्वी हिमालय, इसे म्यांमार के बॉर्डर पर अराकान यामा कहते हैं। यहाँ पर झूम खेती होती है, ज़्यादातर जनजातियाँ करती हैं। और झूम खेती को कर्तन, अगर जंगल को काटते हैं तो कर्तन, जंगलों को जलाते हैं तो दहन, और अगर देखा जाए इंग्लिश में उसे बोलते हैं बर्न या स्लैश, और लोकल भाषा में बोलते हैं पैड़ा, और जगह बदलती रहती है तो इसीलिए बोलते हैं स्थानांतरित कृषि। तो इसीलिए सरकार ने अगर देखा जाए नॉर्थ ईस्ट में झूम कृषि को बैन कर दिया है, लेकिन ज़्यादातर जनजातियाँ अगर देखा जाए आपकी नॉर्थ ईस्ट यानी उत्तर पूर्वी जो राज्य हैं वहाँ पर आपकी झूम खेती करती हैं, और इसके कई सारे नाम हैं और यही पूछा भी जाता है। अब यहाँ कुछ श्रेणियाँ हैं, जैसे अरुणाचल में मीरी, मिशमी, पटकई, अम्बोर, डफला, बुमला, ये सभी अगर देखा है अरुणाचल में। मेघालय में गारो, खासी, जयंतिया, तो शॉर्ट में ये गारो, खासी, जयंतिया। असम अगर देखा जाए तो मिकिर पहाड़ी असम में स्थित है। इसके अलावा आगे आता है पूरब से पश्चिम या पश्चिम से पूरब की ओर, अगर इधर से पूछ ले या आपका इधर से पूछ ले तो इधर अगर देखा जाए सबसे पश्चिमी नंगा पर्वत, फिर केटू या काराकोरम, फिर लद्दाख, जास्कर, नंदा देवी, धौलाधर, अन्नपूर्णा, एवरेस्ट, मकालू, कंचनजंगा, नामचा बरवा। तो ये हमारा पूरब से पश्चिम या पश्चिम से पूरब, आप कोई सा भी देख सकते हैं और जैसा भी एग्जाम में क्वेश्चन आता है आप उसी हिसाब से कर सकते हैं। नेक्स्ट है हमारे हिमालय के कुछ प्रमुख दर्रे, तो हिमालय के और भारत के भी हैं। इसमें लद्दाख में हमारा काराकोरम, लानाकला, चांगला, खारदुंगला, जोजिला और जाराला, ये सब लद्दाख के हैं। जम्मू कश्मीर के बुर्जिला, बनिहाल और पीर पंजाल। हिमाचल प्रदेश के बारालाचा, शिपकिला और रोहतांग। देखिए रोहतांग दर्रे से रावी नदी आती है, शिपकिला दर्रे से सतलज नदी भारत में एंटर होती है। उत्तराखंड में नीति, माड़ा, लिपुलेख और मुलिंगला। लिपुलेख अगर देखा जाए तो कैलाश मानसरोवर की यात्रा के लिए प्रसिद्ध है। सिक्किम में जिलेपला और नाथुला, सिक्किम का नाथुला और उत्तराखंड का लिपुलेख, ये दोनों ही अगर देखा जाए कैलाश मानसरोवर की यात्रा के लिए प्रसिद्ध है। अरुणाचल प्रदेश में एक दर्रा है बोमडेला। इसके अलावा अगर देखा जाए एक और दर्रा है दिफू दर्रा है, और इधर मणिपुर में अगर देखा जाए एक तुजू दर्रा है। साउथ में अगर हम देखें महाराष्ट्र में थालघाट और भोरघाट है। इसके अलावा केरल में अगर देखा जाए तो केरल में आपका पालघाट और सेनकोटा दर्रा है। तो ये कुछ दर्रे आपको याद रखने हैं।
नेक्स्ट है हमारी प्रमुख घाटियाँ। तो लद्दाख में और जम्मू कश्मीर में कॉमन है मरखा घाटी। मरखा घाटी अगर देखा जाए हेमिस राष्ट्रीय उद्यान के लिए प्रसिद्ध है, जो कि भारत का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान है। कश्मीर घाटी अगर देखा जाए कश्मीर यहाँ पर स्थित है, इसीलिए फेमस है। नुब्रा घाटी नुब्रा नदी बनी द्वारा बनाई गई है और ये अगर देखा जाए नुब्रा नदी बनाती है जो हमारे सियाचिन ग्लेशियर के पिघलने से नदी बनती है और वही बाद में घाटी बनाती है, तो वो बनी है नुब्रा घाटी। सुरू घाटी में आपका कारगिल स्थित है और कारगिल अगर देखा जाए आपको पता ही है क्यों फेमस है, क्योंकि कारगिल में भारत पाकिस्तान की लड़ाई हुई थी और कारगिल विजय दिवस भी मनाया जाता है हमारा कब, 26 जुलाई को। इसके अलावा गलवान घाटी, तो गलवान घाटी चीन की बॉर्डर पर यानी एलएसी पर स्थित है। हिमाचल प्रदेश में किन्नौर घाटी, इसके अलावा पार्वती घाटी, सांगला घाटी, मालाना घाटी, कुल्लू घाटी, पांगी घाटी, स्पीति घाटी, लाहौल घाटी, कांगड़ा घाटी, चंबा घाटी। देखिए चंबा घाटी में तो डलहौजी है, ये बड़ा ही फेमस टूरिस्ट प्लेस है चंबा में। कांगड़ा अगर देखा है, कांगड़ा में धर्मशाला स्थित है। लाहौल अगर देखा जाए तो यहाँ पे चंद्रा और भागा नदी बहती हैं जो बाद में चिनाब बनती हैं। स्पीति घाटी में बौद्धों का प्रसिद्ध एक तबो मठ है जहाँ दलाई लामा निवास करते हैं। पांगी अगर देखा जाए तो पांगी घाटी में जो भूटिया या भोटिया जनजाति निवास करती है। कुल्लू घाटी को देवताओं की घाटी बोला जाता है। मालना को छोटा यूनान बोलते हैं क्योंकि यहाँ दवाइयों का काम ज़्यादा होता है। सांगला घाटी को बास्पा घाटी कहते हैं। पार्वती घाटी में मणिकरण के गर्म पानी के फुब्बारे हैं, वे काफ़ी फेमस हैं। किन्नौर अगर देखा जाए, भारत का अंतिम गांव चिटकुल यहीं स्थित है किन्नौर में। इसके अलावा सिक्किम की चुम्बी घाटी, पहले हम देहरादून की उसकी उत्तराखंड की बात करते हैं। उत्तराखंड में दून घाटी देहरादून वाली, जोहर घाटी, तो जोहर घाटी अगर देखा जाए कोई ज़्यादा खास नहीं है। फूलों की घाटी ये यूनेस्को में शामिल है। धर्मा घाटी धर्मगंगा से बनी है। सोर घाटी में कत्यूरियों का वंश था, कत्यूरी एक शासक हुए तो यहाँ पर सोर घाटी में निवास करते थे। नेलांग अगर देखा जाए गंगोत्री नेशनल पार्क स्थित है नेलांग घाटी में। चुम्बी घाटी की अगर बात करें तो सिक्किम में स्थित है और ये भारत, भूटान और चीन का मिलन बिंदु है और यहीं पर एक विवाद है डोकलाम विवाद। तो डोकलाम विवाद अगर देखा जाए चुम्बी घाटी में। जुकू घाटी, जुकू घाटी अगर देखा जाए नागालैंड में। न्योरा घाटी पश्चिम बंगाल में, कलिम्पोंग नेशनल पार्क के लिए फेमस है। इधर आंध्र प्रदेश की अराकू घाटी है, तमिलनाडु की कम्बम घाटी है और केरल की शांत घाटी अपनी जैव विविधता के लिए प्रसिद्ध है। तो ये हमारी प्रमुख घाटियां हैं, उनकी कुछ विशेषताएं हैं, तो आप ये ध्यान रखें जो मेन मेन घाटी और उनकी विशेषताएं हैं। नेक्स्ट हमारा अगला आता है इसमें उत्तर का विशाल मैदान। अब उत्तर के विशाल मैदान की अगर बात करें तो हमने देखा लास्ट जो हमारा पर्वत था वो था शिवालिक। अब शिवालिक के उधर अगर हम नॉर्थ में देखें तो उधर था हमारा मिड हिमालय, और इधर अगर देखा जाए साउथ में अगर हम देखें तो इधर आ गया हमारा भावर और तराई क्षेत्र। अब पर्वतों के बाद जो बड़े बड़े पत्थर होते हैं वो होता है भावर। भावर क्षेत्र में खेती नहीं होती और नदियाँ भी अदृश्य हो जाती हैं क्योंकि बड़े बड़े पत्थर होते हैं तो उन पत्थरों के नीचे से होकर नदी बहती है।
नीचे अगर हम आते हैं तो हमें देखने को मिलता है जहाँ छोटे छोटे पत्थर होते हैं वो होता है तराई क्षेत्र, और यहाँ खेती होती है और नदियाँ भी पुनः दिखाई देती हैं। उसके नीचे आते हैं तो हमारा नदी के आसपास का एरिया खादर होता है, जिसे हम नवीन जलोढ़ या कांप या कछारी मृदा कहते हैं, और यहाँ पे चीका की मात्रा सबसे अधिक होती है। और ये खादर जहाँ हर साल बाढ़ आती है, जहाँ पर नदी का पानी आ जाता है, और नदी से दूर जहाँ शहर बसा होता है तो उसे बोलते हैं बांगर, और बांगर को बोलते हैं प्राचीन जलोढ़। और यहीं पर आपको रेह, कल्लर, भूड़ या फिर अगर देखा जाए उत्खात भूमि देखने को मिल जाती है। लास्ट में अगर देखा जाए ये जो नदियाँ बनाती हैं वो बनाती हैं डेल्टा, या इसको बोलते हैं चार भूमि या उच्च भूमि बोलते हैं। फिर आता है नेक्स्ट हमारा प्रायद्वीपीय पठार। प्रायद्वीपीय पठार में हमारे पर्वत भी हैं, पठार भी हैं, घाट भी हैं, जैसे अरावली, विंध्यन, सतपुड़ा, अजंता दक्षिण का पर्वत। मालवा पठारों में मालवा का पठार, छोटे नागपुर का, मेघालय का, दक्कन का, कर्नाटक का, आंध्रा का, तेलंगाना का, दंडकारण्य का। घाट में पश्चिमी घाट और पूर्वी घाट। अब अरावली की अगर बात करें तो ये हमारा अगर देखा जाए जो हमारा पूर्वी भारत और अगर देखें पश्चिमी भारत, इनके बीच जल विभाजक का कार्य करता है। विंध्यन अगर देखा जाए तो ये हमारा उत्तर भारत और दक्षिण भारत के बीच जल विभाजक का कार्य करता है। सतपुड़ा अगर देखा जाए नर्मदा और ताप्ती के मध्य जल विभाजक का कार्य करता है। इसके अलावा नेक्स्ट हम डायग्राम में देखते हैं जो हमारे मेन मेन बातें हैं। अब यहाँ पर आता है हमारा सबसे पहले अरावली पर्वत। तो अरावली पर्वत की सबसे ऊंची चोटी गुरु शिखर है और यह एक अवशिष्ट या रेजिडुअल पर्वत है। और इसी में अगर देखा जाए दिलवाड़ा जैन मंदिर स्थित है और यही अगर देखा जाए आबू पहाड़ियाँ भी स्थित हैं, जिन्हें दिल्ली के निकट दिल्ली की पहाड़ियाँ कहा जाता है। उसके आगे आता है मेवाड़ यानी मालवा का पठार। मालवा के पठार को राजस्थान में मेवाड़ का पठार या हड़ौती का पठार बोलते हैं। अपने यहाँ यूपी में इसे बुंदेलखंड का पठार बोलते हैं और अगर देखा जाए मध्य प्रदेश में से मालवा का पठार बोलते हैं। यूपी के जो बुंदेलखंड वाला क्षेत्र है, यहाँ पर जो सात जिले हैं उनके नाम आपको याद रखने हैं। जालौन, झांसी, ललितपुर, चित्रकूट, हमीरपुर, बांदा, महोबा। तो ये सात जिले बड़े ही इंपॉर्टेंट है और पेपर में यहाँ से क्वेश्चन आया हुआ है। उसके आगे आएंगे तो आपको देखने को मिलेगा छोटे नागपुर का पठार। अब ये छोटे नागपुर का जो मुख्यतः विस्तार है वो है झारखंड में और ये तीन पठारों से मिलकर बना है हमारा राजमहल का पठार, हजारीबाग का पठार और रांची का पठार। रांची के पठार से एक नदी निकलती है स्वर्ण रेखा नदी, जिस पर हुंडरू जलप्रपात स्थित है। और हजारीबाग के पठार को रांची के पठार से अलग कौन करती है? दामोदर नदी अलग करती है। और इसी में अगर देखा जाए इधर पड़ता है शिलोंग का पठार, जिसे मेघालय का या कार्बी एंगलोंग का पठार कहते हैं। और इसमें तीन पहाड़ियाँ हैं, गारो, खासी और जयंतिया। और गारो पहाड़ी की सबसे ऊंची चोटी है नोकरेक। और खासी में अगर देखा जाए तो यहाँ पर विश्व का सबसे अधिक वर्षा वाला स्थान मासिनराम स्थित है। अगर हम बात करें तो छोटे नागपुर के पठार का पूर्वी विस्तार अगर है तो वो है शिलोंग का पठार। तो ये अलग किससे हुआ है? तो इधर से राजमहल गैप, इधर से गारो गैप और बीच में पश्चिम बंगाल में पड़ता है मालदा गैप। तो इसी कारण ये पूछ लिया जाता है कि ये किसका भाग है, तो ये हिमालय का भाग नहीं है, ये छोटे नागपुर का पूर्वी विस्तार है और ये राजमहल, गारो या मालदा गैप के द्वारा अलग हुआ है। उसके बाद इधर आएंगे तो विंध्यन, फिर सतपुड़ा, फिर अजंता।
विंध्यन और सतपुड़ा, विंध्यन के बारे में मैंने अभी बताया था। विंध्यन अगर देखा जाए इसे गुजरात में बोलते हैं जोबट हिल, बिहार में बोलते हैं कैमूर हिल। तो विंध्यन के दक्षिण में बहती है नर्मदा, यानी सतपुड़ा के उत्तर में बहती है नर्मदा। विंध्यन और सतपुड़ा के बीच नर्मदा, सतपुड़ा और अजंता के बीच ताप्ती। अब सतपुड़ा की अगर हम बात करें तो यहाँ पर तीन पहाड़ियाँ हैं। अब सतपुड़ा में अगर देखा जाए एक है राजपीपला की पहाड़ी, एक है अगर देखा जाए महादेव पहाड़ी और एक है मैकाल श्रेणी। अब सतपुड़ा की सबसे ऊंची चोटी है धूपगढ़, यह महादेव पहाड़ी में स्थित है। दूसरी सबसे ऊंची चोटी है अमरकंटक, जो कि मैकाल श्रेणी में स्थित है। फिर हम नीचे आते हैं तो यहाँ दक्कन का पठार है जो काली मिट्टी के लिए फेमस है और इसका जो निर्माण हुआ है वो ज्वालामुखी के दरारी उद्भेदन से हुआ है। और नीचे आएंगे तो यहाँ हमें देखने को मिलेगा कर्नाटक का पठार, इसे मलनाड का पठार या मैसूर का पठार या बेंगलोर का पठार कहते हैं। यहीं अगर देखा जाए पहाड़ियों का नाम है वो है बाबा बुदान की पहाड़ी, जिसकी सबसे ऊंची चोटी है कुद्रेमुख। यहीं पर शरावती नदी बहती है, जिस पर भारत का एक प्रसिद्ध जलप्रपात जोंग या गरसोप्पा या महात्मा गांधी जलप्रपात है। और इसी की शरावती की सहायक नदी है बाराही, जिस पर भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात कुचकल जलप्रपात स्थित है। तो ये आपको याद रखना है। इधर अगर देखा जाए तो यहाँ पर इस साइड के ही हो गए पठार हमारे। और इधर अगर देखा जाए दंडकारण्य का पठार, इंद्रावती नदी यहाँ बहती है, जिस पर भारत का सबसे सुंदर जलप्रपात भारत का नियाग्रा या चित्रकूट जलप्रपात स्थित है। इसके अलावा आंध्र का पठार, इसे रॉयल सीमा का पठार भी कहते हैं। कोलेरू झील है जो एशिया की सबसे बड़ी दलदली भूमि है, जो कृष्णा और गोदावरी नदी से बनती है। अब यहाँ पर बीच में अगर देखा जाए आंध्र से अलग हो गया तेलंगाना, तो इसे पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट के मध्य का पठार भी कह देते हैं तेलंगाना को, कि कौन सा पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट के मध्य स्थित है, तो तेलंगाना का पठार। इधर से पूर्वी घाट और ये हमारा पश्चिमी घाट जब आते हैं तो ये दोनों जहाँ मिलते हैं उसको बोलते हैं नीलगिरी। और नीलगिरी की सबसे ऊंची चोटी है दोदा बेटा। और दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी है अन्नामलाई की अनाईमुड़ी। और अगर देखा जाए दक्षिण भारत में हमारा अगर देखा जाए भारत की दक्षिणतम चोटी है कार्डमम या इलायची की पहाड़, तो ये आपको याद रखना है। पूर्वी घाट की सबसे ऊंची चोटी अगर कोई है तो वो है महेंद्रगिरी। और अगर हम बात करें पश्चिमी घाट की तो वो हमारी अनाईमुड़ी ही काउंट होती है। और अगर बात करें पश्चिमी घाट तो पश्चिमी घाट को सह्याद्री भी बोला जाता है, ये भी आपको ध्यान रखना है। आगे आते हैं हम नेक्स्ट, तटीय मैदान। तटीय मैदान की अगर बात करें तो कुछ हमारे पश्चिमी तटीय मैदान है, कुछ हमारे पूर्वी तटीय मैदान है। तो इस साइड हमारा लगता है बंगाल की खाड़ी और इस साइड हमारा लगता है अरब सागर, तो इधर अरब सागर है। अब अरब सागर में सूरत से लेकर दमन तक सौराष्ट्र या काठियावाड़ या गुजरात का मैदान, दमन से लेकर गोवा तक कोंकण तट, गोवा से लेकर मैंगलोर तक कन्नड़ तट और मैंगलोर से लेकर कन्याकुमारी तक मालाबार तट यहाँ पर स्थित है। पूर्वी तटीय मैदान में स्वर्ण रेखा नदी से लेकर महानदी तक उत्कल का तट है, महानदी से लेकर कृष्णा नदी तक उत्तरी सरकार का तट है और कृष्णा नदी से लेकर कन्याकुमारी तक कोरोमंडल तट है। तो ये तटीय मैदान है। और पेट के एग्जाम में यहाँ से भी क्वेश्चन आया था कि अगर देखा जाए कि हमारा अरब सागर में कौन सा स्थित है, तो ये ध्यान रखना है, इंपॉर्टेंट है।
नेक्स्ट है हमारे द्वीप समूह। तो द्वीप समूह हमारे पास कुछ अरब सागर में है, कुछ बंगाल की खाड़ी में और कुछ हमारे नदी द्वीप या अन्य द्वीप हैं, उनके बारे में हम देखेंगे। तो पहले लक्षद्वीप की बात करते हैं। लक्षद्वीप में कुल कितने द्वीप हैं? छत्तीस, जिसमें से आबाद कितने? दस। और यहाँ का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? एंड्रोथ। अब या एड्रोथ होगा या फिर अगर देखा जाए एंड्रोथ भी हो देखने को मिल सकता है। इसके अलावा अगर बात आती है लक्षद्वीप का पुराना नाम, तो इसका पुराना नाम था लकाद्वीप, या अगर देखा जाए अमीनी द्वीप, लकाद्वीप या अमीनी द्वीप। लक्षद्वीप अगर देखें तो लक्षद्वीप की राजधानी क्या है? कवरत्ती। और लक्षद्वीप को नाइन डिग्री चैनल अलग करता है किससे? मिनिकाय से। और मिनिकाय को मालदीव से कौन अलग करता है? आठ डिग्री चैनल। या आप कह सकते हैं इधर भारत, भारत और मालदीव के बीच कौन सा है? आठ डिग्री चैनल। नेक्स्ट है हमारा, अगला आता है हमारा अंडमान निकोबार। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है और यहाँ कई सारे द्वीप हैं। यहाँ है लगभग पाँच सौ बहत्तर द्वीप, जिनमें से लगभग दो सौ बीस आबाद हैं और ये संख्या आपको अलग-अलग बुक्स में अलग-अलग भी देखने को मिल सकती है। यहीं पर हाल ही में एक माउंट हैरियट है जिसका नाम बदलकर माउंट मणिपुर कर दिया गया है। यहाँ पर एक द्वीप है रॉस द्वीप, जिसका नाम बदलकर नेताजी सुभाष चंद्र बोस द्वीप कर दिया गया। इसके अलावा हैवलॉक द्वीप का नाम बदलकर स्वराज द्वीप, नील द्वीप का नाम बदलकर शहीद द्वीप कर दिया गया। अब यहाँ पर इधर कोको द्वीप है, ये म्यांमार का है और लैंडफॉल द्वीप भारत का है। तो कोको स्ट्रेट भारत और म्यांमार के बीच में स्थित है। उत्तरी अंडमान पर अंडमान निकोबार की सबसे ऊंची चोटी सैंडल पीक स्थित है और इसी के पूर्व में नारकोंडम भारत का एकमात्र सुसुप्त ज्वालामुखी स्थित है। इसके नीचे आते हैं मध्य अंडमान। मध्य अंडमान के पूर्व में बैरन द्वीप समूह है, जो कि अगर देखा जाए भारत का एकमात्र जागृत ज्वालामुखी है। दक्षिणी अंडमान पर यहाँ की राजधानी पोर्ट ब्लेयर और फेमस अगर देखा जाए जेल सेलुलर जेल स्थित है। डंकन पास दक्षिणी अंडमान को लघु अंडमान से अलग करता है। दस डिग्री चैनल इधर हमारे ऊपर अंडमान को और नीचे अगर देखा जाए निकोबार को अलग करता है। इसके अलावा कार निकोबार, लघु निकोबार, ग्रेट निकोबार। ग्रेट निकोबार पर दूसरी सबसे ऊंची चोटी माउंट थोइलर है और यहीं पर भारत का अंतिम बिंदु इंदिरा पॉइंट, पार्सन पॉइंट या पिगमेलियन पॉइंट स्थित है। और अगर हम बात करें छः डिग्री चैनल तो भारत और सुमात्रा यानी इंडोनेशिया के मध्य छः डिग्री चैनल स्थित है, या कह सकते हैं सुमात्रा और ग्रेट निकोबार के बीच में। नेक्स्ट है हमारे अगर देखा जाए अन्य द्वीप। अब नर्मदा नदी अगर देखा जाए, नर्मदा नदी पर जो स्थित है वो है साधु बेट द्वीप। अब साधु बेट द्वीप अगर देखा जाए इस पर स्टैचू ऑफ यूनिटी स्थित है और नर्मदा नदी के मुहाने पर आदिया बेट एक द्वीप स्थित है। ताप्ती नदी, ताप्ती नदी के मुहाने पर खादिया बेट स्थित है। मुंबई जो स्थित है वो सालसेट द्वीप पर स्थित है। एलिफेंटा द्वीप मुंबई के इसी सालसेट द्वीप के निकट है, जो अपनी प्राचीन गुफाओं के लिए फेमस है।
वेलिंगटन द्वीप केरल के कोच्चि शहर का भाग है, जिस पर भारत का सबसे छोटा राष्ट्रीय राजमार्ग N H forty seven A स्थित है। ये सारे जितने भी द्वीप हो गए, ये सारे हो गए आपके अरब सागर वाले, और इसमें एक नदी हो गया साधु बेट वाला। इधर आएंगे ब्रह्मपुत्र नदी, नदी द्वीप में माजुली एक ब्रह्मपुत्र नदी पर नदी द्वीप है जो अपनी जैव विविधता के लिए फेमस है। न्यू मूरे ये विवादित है, भारत कहता है हमारा, बांग्लादेश कहता है हमारा, तो भारत और बांग्लादेश के बीच में विवादित है। व्हीलर द्वीप का नाम बदलकर बालासोर या जगह का नाम है उसका, और अब इसका नाम क्या हो गया, एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप। और यहाँ मिसाइलों की टेस्टिंग यानी प्रक्षेपास्त्र परीक्षण केंद्र स्थित है। और एपीजे अब्दुल कलाम को बोला जाता है मिसाइल मैन। और अगर बात आती है मिसाइल वुमेन की, तो वो भी आपको नाम याद रखना है, टेसी थॉमस। टेसी थॉमस को, टेसी थॉमस अगर देखा जाए, टेसी थॉमस अगर देखा जाए भारत की क्या है, मिसाइल वुमेन है। इसके अलावा नीचे आते हैं श्री हरिकोटा द्वीप, ये आंध्र प्रदेश की सीमा पर स्थित है, आंध्र प्रदेश में लगता है। और आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु की सीमा पर एक झील है, पुलिकट झील, लेकिन द्वीप किसमें, आंध्र प्रदेश में। यहीं पर सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र है और भारत के जितने भी अंतरिक्ष मिशन भेजे जाते हैं वो सब श्री हरिकोटा से ही भेजे जाते हैं। नीचे एक नदी द्वीप है श्रीरंगपट्टनम, ये कावेरी नदी में है। उसके नीचे अगर देखा जाए तो राम सेतु का एक भाग है पंबन द्वीप, और पंबन द्वीप में अगर देखा जाए रामेश्वरम मंदिर है जो दक्षिण भारत में काफ़ी ज़्यादा फेमस है। तो पंबन द्वीप अगर देखा जाए राम सेतु का भाग है। अब ये इधर वाले जितने भी हैं ये सारे लग रहे हैं आपके बंगाल की खाड़ी में, तो ये आपको याद रखने हैं। नेक्स्ट है हमारा नदियों की बात आती है। भारत की नदियों का अपवाह तंत्र। भारत की नदियाँ दो प्रकार की हैं, एक तो उत्तर भारत या हिमालय, दक्षिण भारत या प्रायद्वीपीय भारत। हिमालय में भी तीन है, सिंधु, गंगा और ब्रह्मपुत्र। प्रायद्वीपीय पठार में भी अगर देखा जाए तो हमारी दो है, अरब सागर में गिरने वाली और बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली। अब यहाँ पर सबसे पहले सिंधु नदी तंत्र की बात आती है। तो सिंधु नदी अगर देखा जाए कैलाश के मानसरोवर में एक ग्लेशियर है चेमायुंगडुंग ग्लेशियर, और यहीं अगर देखा इस ग्लेशियर से पश्चिम दिशा में निकली है सिंधु नदी और अरब सागर में जाकर गिरती है। इसकी एक सहायक नदी आपको याद रखनी है श्योक। श्योक अगर देखा है सिंधु की सहायक नदी है जिसे मृत्यु की नदी भी कहा जाता है। इसके बाद बेरीनाग के निकट एक झील है शेषनाग। शेषनाग से नदी निकलती है झेलम, और झेलम अगर देखा जाए वुलर झील से होती हुई भारत पाकिस्तान का बॉर्डर बनाती हुई आगे जाके चिनाब में मिल जाती है, और झेलम पर तुलबुल और उरी परियोजना स्थित है। नेक्स्ट आती है हिमाचल में अगर देखा जाए तो ये आपकी चंद्रा और भागा नदी हैं जो आगे चलकर चिनाब बन जाती हैं, और चिनाब सिंधु की सबसे बड़ी सहायक नदी है, और चिनाब पे सलाल बगलिहार दुलहस्ती परियोजना स्थित है। उसके बाद रोहतांग दर्रा है, रोहतांग दर्रे से रावी नदी निकलती है जिस पर चमेरा और थीन परियोजना है। रोहतांग दर्रे के नीचे कुंड है व्यास कुंड, और व्यास कुंड से एक नदी निकलती है व्यास, और ये हरिके नामक स्थान पर सतलज नदी से मिल जाती है।
फिर तिब्बत में एक ताल है, अगर देखा जाए तो तिब्बत का एक है राक्षस ताल या राक्षस ताल, यहीं से नदी आती है सतलज। और ये अगर देखा जाए हरिके नामक स्थान पर ब्यास नदी से मिल जाती है। और हरिके बैराज से ही भारत की सबसे लंबी नहर इंदिरा गांधी नहर निकली है, जो आगे जाके हमारे अगर देखा जाए राजस्थान के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। और सतलज नदी आगे जाके चिनाब में मिल जाती है। तो इसमें ये सारी जो नदियां हैं यहाँ तक, ये तो हमारी सारी भारत में है। तो यहाँ एक तो क्वेश्चन आता है पंचनद में कौन सी नदी आती है, तो पंचनद में पहली है सतलज, दूसरी है ब्यास, तीसरी है रावी, चौथी है चेनाब और पांचवी है झेलम। पंचनद में एकमात्र जो केवल भारत में बहती है वो है व्यास नदी। पंचनद में एकमात्र जिसका उद्गम भारत के बाहर से है वो है सतलज, बाकी सभी भारत में ही निकलती हैं। आगे आता है हमारा गंगा नदी तंत्र, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है और अगर देखा जाए तो यहाँ से क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं और कोई ना क्वेश्चन ज़रूर देखने को मिलता है। अब गंगा नदी तंत्र में गंगा नदी अगर देखा जाए तो गंगा नदी जो निकलती है, अब गंगा नदी का गंगा जो नाम पड़ा है वो देवप्रयाग में पड़ा है। और देवप्रयाग में कब पड़ा है? जब अलकनंदा और भागीरथी मिलती हैं देवप्रयाग में, तब इनकी संयुक्त धारा को आगे चल के नाम मिलता है गंगा। तो गंगा का नाम गंगा कहाँ पड़ा है? देवप्रयाग के बाद। इसके अलावा देवप्रयाग में जो गौमुख गंगोत्री से भागीरथी आई है, भागीरथी सहायक है भिलंगाना, और भिलंगाना और भागीरथी का जो संगम है यहाँ पे टिहरी डैम है। केदारनाथ में अगर देखा जाए मंदाकिनी निकलती है जो रुद्रप्रयाग में अलकनंदा से मिलती है। कर्णप्रयाग में पिंडार नदी अलकनंदा से मिलती है। नंदप्रयाग में नंदगंगा या नंदाकिनी अलकनंदा से मिलती है। विष्णु प्रयाग में धौली गंगा अलकनंदा से मिलती है। और अलकनंदा कहाँ से आ रही है? सतोपंथ हिमानी से। तो यहाँ से जो क्वेश्चन आता है यहाँ तक का कि गंगा का नाम गंगा कहाँ से पड़ा, और अगर बात आती है कि गंगा अगर देखा जाए तो यहाँ पर इसमें कौन-कौन से प्रयाग पर कौन-कौन सी नदी है। आगे आएंगे कन्नौज। तो कन्नौज में अगर देखा जाए एक नदी है रामगंगा, जो दूधा टोली या पौड़ी गढ़वाल से आ रही है, और यहीं से अगर देखा जाए आपका ये रामगंगा नदी निकलती है और कन्नौज के निकट जाकर मिल जाती है। और कन्नौज अगर देखा जाए इत्र के लिए काफ़ी फेमस है। आगे आते हैं तो हमारा प्रयागराज पड़ता है यहाँ, और प्रयागराज में एक नदी मिलती है यमुना, और यमुना कहाँ से आ रही है? बंदरपूंछ चोटी के यमुनोत्री ग्लेशियर से। इसकी एक सहायक नदी है टोंस। अब एक टोंस यहाँ है और एक टोंस यहाँ है। ये हिमालय से निकल रही है टोंस, यहाँ पर जो है ये हिमालय की टोंस है, और इधर जो टोंस है ये अगर देखा जाए पठार की टोंस है। तो प्रायद्वीपीय पठार से निकलने वाली टोंस गंगा की सहायक है, हिमालय से निकलने वाली टोंस आपकी यमुना की सहायक है। इसकी एक और सहायक है हिंडन नदी। उसके बाद अगर हम इधर आएंगे तो मध्य प्रदेश की जनापाव पहाड़ी से एक चंबल नदी आती है जो इटावा में जाके मिल जाती है, और चंबल नदी अवनालिका अपरदन के लिए सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध है। तो सबसे ज़्यादा अवनालिका अपरदन करने वाली नदी कौन सी है? चंबल। और ये अगर देखा जाए कहाँ मिलती है तो ये इटावा में मिलती है और ये इसे सबसे ज़्यादा प्रभावित करती है।
तो मालवा के पठार या विदिशा से एक नदी निकलती है सिंध, जो औरैया में जाकर यमुना नदी से मिल जाती है। बेतवा नदी, बेतवा का संस्कृत नाम है बेत्रवती, जो मध्य प्रदेश के कुमारा गांव से निकलती है और हमीरपुर में यमुना से मिल जाती है। केन, केन का नाम है कर्णवती, जो कैमूर की पहाड़ियों से निकलती है और बांदा में अगर देखा जाए तो जाकर यमुना नदी से मिल जाती है। तो यहाँ तक हमारा अगर देखा जाए ये इलाहाबाद तक की बात आती है। आगे अगर हम देखते हैं तो आगे अगर देखा जाए तो इस साइड हमारा अमरकंटक से नदी निकलती है। एक तो अमरकंटक के तमसा कुंड से निकलती है, तमसा या टोंस या तरमा नदी, ये बिहार हमारी अगर देखा है गंगा की सहायक है। और इधर शेषा कुंड से एक नदी निकलती है सोन या शेषा नदी, जो हमारी आगे जाके गंगा में मिल जाती है। और सोन नदी की एक सहायक नदी आपको याद रखनी है, इसकी सहायक नदी है उत्तर कोथिल, यह भी आपको याद रखना है। उसके बाद गंगा फरक्का में पहुंचती है और फरक्का में दो भागों में टूट जाती है। एक तो बांग्लादेश में भागीरथी नाम से जाती है और दूसरी पश्चिम बंगाल में हुगली नाम से जाती है। और हुगली की सहायक नदी है दामोदर, जो छोटे नागपुर के पठार से आ रही है। और दामोदर अगर देखा है पश्चिम बंगाल का शोक है। अब इस साइड आ जाते हैं तो इधर अगर देखा जाए जो गोमत ताल या फुल्लर झील है पीलीभीत में, वहीं से एक नदी निकलती है गोमती नदी। और गोमती नदी अगर देखा है गाजीपुर के निकट जाकर गंगा से मिल जाती है। गोमती की सहायक नदी है कुकरैल, इस समय आपने करंट में चर्चा में सुना होगा कुकरैल वन। तो प्रदेश का, उत्तर प्रदेश का पहला नाइट सफारी जो बन रहा है वो कुकरैल में बन रहा है। और अगर बात आती है तो साई, साई अगर देखा है क्यों फेमस है, तो सई के किनारे प्रतापगढ़ है और प्रतापगढ़ आंवलों के लिए फेमस है। तो गोमती की सहायक नदी कुकरैल और सई आपको याद रखनी है। आगे है नेपाल, ये जो इस साइड नेपाल है, नेपाल से दो नदियां हैं, एक है काली और एक है करनाली। काली नदी मिलाप ग्लेशियर से आ रही है, करनाली नदी मापचा चुंग ग्लेशियर से आ रही है। अब ये जैसे ही भारत में एंटर होती हैं तो काली नदी हो जाती है शारदा, करनाली नदी हो जाती है घाघरा। दोनों मिलती हैं तो घाघरा बनती हैं और घाघरा को ही अयोध्या के किनारे सरयू बोलते हैं। और इनकी एक सहायक नदी है राप्ती, और राप्ती के किनारे गोरखपुर है। और राप्ती नदी आती कहाँ से? रुकुमकोट से आती है। और राप्ती नदी क्यों फेमस है इस समय? क्योंकि इसके किनारे गोरखपुर है। वर्तमान में उत्तर प्रदेश के सीएम गोरखपुर से ही हैं। इसके अलावा जो नया एम्स बन रहा है वो भी गोरखपुर में बन रहा है। नया प्राणी उद्यान शहीद अशफाक उल्ला खां प्राणी उद्यान, तो ये भी आपका गोरखपुर में बन रहा है। और गोरखपुर में उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा रेलवे प्लेटफॉर्म था, लेकिन अब अगर देखा है कहाँ पर है, तो अब अगर देखा जाए भारत का कहाँ हो गया, जो कि पहले भारत का ही था, अब भारत का हुबली में हो गया, कर्नाटक में। आगे आएंगे तो एक नदी है गंडक, गंडक नदी में शालिग्राम मिलते हैं, इसीलिए इसका नाम है नारायणी या शालिग्राम। कोसी नदी सात धाराओं से मिलकर मिल, बनी है, जिसमें मुख्य धारा का नाम है अरुणा। उसके बाद में अगली है कोसी को बिहार का शोक भी कहते हैं, ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट है महानंदा। महानंदा अंतिम अगर देखा जाए गंगा की सहायक नदी है, जो आपके बाएं तट से मिलती है। तो महानंदा गंगा की सहायक है और महानदी हमें दक्षिण भारत में देखने को मिलेगी। नेक्स्ट है फिर हमारी इसमें आता है ब्रह्मपुत्र नदी के बारे में।
अब ब्रह्मपुत्र नदी के नाम बड़े इंपॉर्टेंट हैं। अब कैलाश मानसरोवर के चेमायुंगडुंग ग्लेशियर से पूर्व की ओर उधर निकली थी, पश्चिम की ओर जो अभी हमने पीछे पढ़ी थी तो वो पश्चिम की ओर सिंधु नदी निकली थी। अब पूर्व की ओर एक नदी निकली है सांगपो, तो तिब्बत में इसे सांगपो कहते हैं। अरुणाचल प्रदेश में ये सिहांग या दिहांग के नाम से जानी जाती है। और उसके बाद अगर देखा जाए तो यहीं पर जब ये असम में एंटर होती है तो इससे एक नदी मिलती है लोहित, और लोहित नदी को खूनी नदी या असम का शोक बोलते हैं। और लोहित नदी के मिलने के बाद इसका नाम हो जाता है ब्रह्मपुत्र। अब ब्रह्मपुत्र अगर देखा है आगे बांग्लादेश में जाकर हो जाती है जमुना, और गंगा यानी भागीरथी से मिलने के बाद हो जाती है पद्मा, और लास्ट में अगर देखा जाए ये हो जाती है मेघना। तो आप यहाँ रखना यह है बी और यह है जे, यह है पी और यह है एम, और अगर देखा जाए तो ये हो गया बी जे पी और बी जे पी में एम। तो अगर देखा जाए तो इधर हो गया गंगा का नाम भागीरथी, ब्रह्मपुत्र का नाम हो गया जमुना, दोनों मिली तो पद्मा, और पद्मा के बाद फाइनली मेघना के नाम से बंगाल की खाड़ी में गिरी। अब इसके अलावा जो हमारा अगर देखा जाए तो ब्रह्मपुत्र नदी, ब्रह्मपुत्र की कुछ सहायक नदियाँ हैं तीस्ता, मानस, संकोश, कामेंग, सुबनसिरी, धनसिरी, दिबांग, ये सब अगर देखा जाए आपकी लोहित वगैरह, ये सारी किसकी सहायक हैं, तो ये ब्रह्मपुत्र की सहायक नदियाँ। जिसमें मानस अगर देखा जाए, मानस राष्ट्रीय उद्यान एक जो हमारा जंगली भैंसा है, जंगली भैंसे के लिए ज़्यादा फेमस है। और असम में एक राष्ट्रीय उद्यान और है कांजीरंगा, वो एक सींग वाले गेंडे के लिए फेमस है। और इसी नदी पर अगर देखा जाए एन डब्ल्यू टू भी स्थित है सदिया से लेकर धुबरी तक, और यहीं अगर देखा जाए माजुली द्वीप भी स्थित है। अब नेक्स्ट है हमारा हिमालय की इन नदियों से संबंधित परियोजनाएं। तो भाखड़ा नांगल परियोजना सतलज नदी, कोलदाम परियोजना सतलज नदी, इंदिरा गांधी परियोजना सतलज और व्यास नदी, नाथपा झाकरी परियोजना सतलज नदी, पोंग परियोजना व्यास नदी, मंडी परियोजना व्यास नदी, सलाल बगलिहार दुलहस्ती परियोजना चिनाब, तुलबुल उरी परियोजना झेलम, चमेरा व थीन परियोजना रावी, थीन को रणजीत सागर भी कहते हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है। टिहरी, भेलंगाना और भागीरथी, टनकपुर शारदा या काली, बाण सागर परियोजना सोन, माता टीला बेतवा नदी, फरक्का गंगा, गांधी सागर चंबल, जवाहर सागर चंबल, तिपाईमुख बराक, तिलैया बराकर। नेक्स्ट आते हैं हम आगे प्रायद्वीपीय नदियों का अपवाह तंत्र। अब प्रायद्वीपीय में भी हमारी दो प्रकार की नदियाँ होती हैं। पहली तो है अरब सागर में गिरने वाली, दूसरी अगर देखा जाए तो बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली। अब प्रायद्वीपियों में पहले हम बात करते हैं अरब सागर में गिरने वाली नदियाँ। अरब सागर में अगर देखा जाए इधर हमारा एक पर्वत पड़ता है अरावली। अरावली से एक नदी निकलती है लूनी। लूनी भारत की एकमात्र खारे पानी की या फिर हम कह सकते हैं लवणीय नदी है। और ये जो गिरती है ये गिरती है कच्छ के रण में।
अगर आंसर में अरब सागर और कच्छ का रण दोनों हैं तो आपको आंसर लगाना है कच्छ का रण, नहीं तो अदरवाइज आपको आंसर हो जाएगा अरब सागर। वैसे मोस्ट इंपॉर्टेंट अगर देखा कच्छ का रण ही मोस्टली पूछा जाता है। दूसरी एक नदी है भादर। भादर अगर देखा है, भादर के किनारे है राजकोट, और गांधी जी के पिता जो थे वो राजकोट के दीवान थे। कर्क रेखा यहाँ पर गुजरती है और कर्क रेखा को दो बार काटती है माहे नदी। इसके अलावा भूमध्य रेखा को कांगो या जायरे काटती है और मकर रेखा को लिम्पोपो नदी काटती है। नर्मदा नदी के उत्तर में विंध्यन और दक्षिण में सतपुड़ा है। ताप्ती के उत्तर में सतपुड़ा है और दक्षिण में अजंता है। बैतरना अगर बात आती है, एक नदी है आपकी बैतरना और एक है बैतरणी। तो आपकी जो बैतरना है तो बैतरना गिरती है अरब सागर में और बैतरणी गिरती है बंगाल की खाड़ी में। तो खाड़ी से ई की मात्रा यहाँ भी है और ई की मात्रा यहाँ भी है, तो ये एक डाउटफुल वाली नदी है, तो ये आपको याद रखनी है। अगर वैतरना है तो अरब सागर और वैतरणी है तो बंगाल की खाड़ी। उसके बाद मांडवी नदी, मांडवी नदी के किनारे गोवा की राजधानी पणजी है। नेक्स्ट आती है फिर उसके बाद में जुआरी। जुआरी नदी अगर देखा जाए तो भारत का सबसे बड़ा ज्वारनदमुख या अगर देखा जाए एस्चुरी बनाती है। तो एस्चुरी या इसको अगर हम हिंदी में बोलें तो ज्वार नद मुख बनाती है हमारी जुआरी नदी। और इसी के किनारे भारत का सबसे बड़ा ज्वारीय बंदरगाह मारमोगांव भी स्थित है। नेक्स्ट है शरावती नदी। शरावती नदी पर भारत का सबसे बड़ा जलप्रपात जोंग या गरसोपा या महात्मा गांधी जलप्रपात स्थित है। और इसी की सहायक नदी वाराही नदी पर भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात कुचिकल, कुचिकल भी स्थित है। नेक्स्ट है भारत पूजा। भारत पूजा इधर अंतिम नदी है, तो यहाँ पर आपको याद रखनी है ये सभी अरब सागर में गिर रही हैं। इसके अलावा अरावली से एक नदी निकलती है बनास। बनास आगे जाके चंबल में मिलती है और चंबल गंगा में और गंगा वो यमुना में और यमुना मिलती है फाइनली गंगा में। तो ये हमारी आती है प्रायद्वीपीय में अरब सागर की। नेक्स्ट आती है हमारी इधर वाली जितनी नदियाँ हैं ये सारी हमारी गिरती हैं कहाँ पर, आपकी बंगाल की खाड़ी में, बे ऑफ बंगाल। अब बे ऑफ बंगाल में छोटे नागपुर के पठार से एक दामोदर नदी निकलती है जो हुगली की सहायिका है और दामोदर नदी को पश्चिम बंगाल का शोक भी कहते हैं। छोटे नागपुर के पठार से एक नदी निकलती है स्वर्ण रेखा, और स्वर्ण रेखा नदी अगर देखा है इस पर हुंडरू जलप्रपात स्थित है। इसके बाद आती है ब्राह्मणी। तो दक्षिण कोयल या कोथिल या और शांख मिलकर आगे जाकर ब्राह्मणी बनती हैं। अब उत्तर कोथिल जो बताया था वो सोन की सहायक थी और दक्षिण कोथिल ब्राह्मणी की सहायक है। क्योरार के पठार से नदी निकलती है बैतरणी जो बंगाल की खाड़ी में गिरती है और अभी आपको बताया था बैतरना।
उड़ीसा से एक नदी निकलती है वंशधारा। छत्तीसगढ़ की सिंघावा पहाड़ी से निकलती है महानदी और महानदी उड़ीसा का शोक है। इसके अलावा महाराष्ट्र के नासिक के त्र्यंबक नामक स्थान से गोदावरी निकलती है और इसे दक्षिण भारत की गंगा कहते हैं। तो दक्षिण भारत की गंगा के नाम से जाना जाता है। फिर महाराष्ट्र के महाबलेश्वर से कृष्णा नदी निकलती है और कृष्णा नदी अगर देखा जाए तो कृष्णा नदी की जो सबसे बड़ी सहायक नदी है वो है तुंगभद्रा और एक और खास है मूसी नदी। कर्नाटक के ब्रह्मगिरी पहाड़ियों से एक नदी निकलती है कावेरी, और कावेरी अगर देखा जाए ये सदा नीरा नदी है और प्रायद्वीपीय नदियों में अपवाद है। इसके अलावा तमिलनाडु में अगर देखा जाए तो यहाँ से एक नदी निकलती है बैगई और ताम्रपर्णी। ताम्रपर्णी की अगर बात करें तो भारत की अंतिम नदी कौन सी है? ताम्रपर्णी। इसके अलावा भारत की अंतिम पहाड़ी कार्डमम की पहाड़ी थी और अंतिम बिंदु हमारा कन्याकुमारी था। अब नेक्स्ट हमारा आता है गोदावरी के बारे में। तो गोदावरी की कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं। तो नासिक से निकलती है त्र्यंबक नामक स्थान से, पूर्णा, वर्धा, पेनगंगा, वेनगंगा, इंद्रावती, सबरी, मंजरा, ये सारी किसकी सहायक हैं? आपकी गोदावरी की। और गोदावरी को बोलते हैं दक्षिण भारत की गंगा। नेक्स्ट है आपकी कृष्णा नदी। तो कृष्णा नदी अगर देखा जाए महाराष्ट्र के महाबलेश्वर से निकलती है। कोयना, भीमा, घाटप्रभा, मालप्रभा, तुंगभद्रा, मूसी, ये सभी किसकी सहायक है? कृष्णा नदी की सहायक है और इस पर नागार्जुन सागर भी स्थित है। नेक्स्ट आती हैं कुछ झीलें भारत की। तो भारत की प्रमुख झीलों में उत्तराखंड में नैनीताल, भीमताल, रूपकुंड, रूपकुंड को बोलते हैं रहस्यमयी झील। गुजरात में नल सरोवर, नारायण सरोवर और कांकरिया झील। हरियाणा में सूरजकुंड, और सूरजकुंड हस्तशिल्प मेला भी लगा था तो वो काफ़ी ज़्यादा चर्चा में था। पंजाब में हरिके, तो हरिके जो बैराज है भाखड़ा नांगल बांध। राजस्थान में सांबर, राजसमंद, डिडवाना, पुष्कर। पुष्कर में ब्रह्मा जी का एकमात्र मंदिर है। और सांवर अगर देखा है भारत की दूसरी सबसे खारे पानी की झील है, क्योंकि पहली है चिल्का। जम्मू कश्मीर में डल झील, वुलर झील, अनंतनाग, वेरीनाग, शेषनाग, नागिन। वुलर झील भारत की सबसे बड़ी झील है। लद्दाख में अगर देखा जाए सोमोरीरी और पेगोंग झील। पेगोंग झील अगर देखा जाए ये आपकी एलएसी पर स्थित है। मेघालय में उमियम झील, मणिपुर में लोकटक झील। मणिपुर की जो लोकटक झील है यहाँ अगर देखा जाए तो इसमें एक तैरता हुआ उद्यान है जो विश्व का एकमात्र है, केबुल लामजाओ। तो केबुल लामजाओ अगर देखा विश्व का एकमात्र तैरता उद्यान है और यहाँ पर आपके एक जो तैरते हुए द्वीप होते हैं वो कहलाते हैं फोम डिश। तो फोम डिश याद रखना, फोम डिश क्या है? तैरते हुए द्वीप। सिक्किम अगर देखा है, सिक्किम की चोलामू जो झील है ये है भारत की सबसे ऊंची झील, विश्व में कौन सी है? टिटिकाका। केरल अगर देखा जाए तो केरल में है बेमना झील, ये है भारत की सबसे लंबी झील। तो ये थी ऊंची झील। और अगर देखा जाए तो हमारी उड़ीसा में अगर देखा जाए तो वो पड़ती है आपकी चिल्का झील। तो चिल्का झील उड़ीसा की सबसे अगर देखा खारे पानी की झील है। असम में दीपोर झील, महाराष्ट्र में लोनार झील, लोनार झील एक क्रेटर झील है। इसके अलावा सलीम अली सरोवर, तेलंगाना में हुसैन सागर, आंध्र प्रदेश में कोलेरू झील। तो भारत में अगर देखा है, भारत की सबसे बड़ी वुलर झील, सबसे ऊंची चोलामू, सबसे लंबी बेमनाद, क्रेटर झील लोनार, सबसे खारे पानी की अगर देखा जाए तो उड़ीसा की चिल्का झील है। तो चिल्का झील भी याद रखना है आपको उड़ीसा की। नेक्स्ट है आगे प्रमुख जलप्रपात, जोंग या गरसोप्पा या महात्मा गांधी शरावती नदी पर है। धुआंधार, दुग्धधारा, कपिलधारा नर्मदा नदी पर है। गोकाक घाट प्रभा पे, चूलिया चंबल नदी पर है। चित्रकूट इंद्रावती नदी पे, हुंडरू स्वर्णरेखा नदी पर, दूधसागर मांडवी नदी, चचई बीहड़ नदी, शिव समुद्रम कावेरी, कुचिकल वाराही नदी पर। नेक्स्ट है आगे जलवायु। जलवायु की अगर हम बात करें तो जलवायु यानी मानसून की बात आती है। मानसून अरबी भाषा के मौसम शब्द से बना है, जिसका मतलब होता है हवाओं में परिवर्तन। तो हवाओं में परिवर्तन। इसके बाद जलवायु, भारत की जलवायु कैसी है? उष्ण मानसूनी प्रकार की है। और अगर हम देखें उत्तर भारत और दक्षिण भारत में तो यहाँ कर्क रेखा डिवाइडेशन करती है, तो इधर देखने को मिलेगी उत्तर भारत में उपोष्ण और दक्षिण भारत में आपको देखने को मिलेगी उष्ण कटिबंधीय जलवायु। अब कुछ इंपॉर्टेंट बात है कि भारत हमारा अगर देखा जाए कुछ ऐसा है तो यहाँ पर एक तो है मानसून का आना और एक है मानसून का जाना, इधर ईस्ट वेस्ट नॉर्थ और साउथ। तो मानसून के आने को बोलते हैं मानसून का प्रस्फोटन या फूटना या टकराना, और इसकी जो दिशा होती है वो होती है साउथ वेस्ट। यहाँ पर राज्य सबसे पहले पड़ता है केरल, तट का नाम है मालाबार, घाट का नाम है पश्चिमी घाट, और मंथ जून के महीने में मानसून आता है। तो यहाँ पे आपको प्रस्फोटन वर्ड याद रखना, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। फिर है मानसून का जाना या लौटना या प्रत्यावर्तन या निवर्तन। अब इसकी जो दिशा है वो है नॉर्थ ईस्ट, यानी इधर से ये लौट के जाता है। अब भारत में अंतिम राज्य कौन सा पड़ता है? यहाँ से तमिलनाडु, कोरोमंडल तट से जाता है, पूर्वी घाट से जाता है और अक्टूबर के महीने में वापस लौटता है। तो एल नीनो मानसून पर अगर देखा जाए नकारात्मक प्रभाव डालती है, और ला नीनो अगर देखा जाए तो ये सकारात्मक प्रभाव डालती है। यानी अगर एल नीनो है तो बारिश कम होगी और ला नीनो है तो बारिश ज़्यादा होगी। तो ला का मतलब ला कर देगा पानी, पानी ला कर देगा तो यानी बारिश अच्छी होगी, और एल मतलब लेकर जाएगा तो लेकर जाएगा तो यानी कि अगर देखा है बारिश कम पड़ेगी। तो नकारात्मक और सकारात्मक प्रभाव। पश्चिमी विक्षोभ, जो जाड़ों में बारिश होती है शीतकालीन वर्षा, तो जो जाड़ों में बारिश होती है उसी को बोलते हैं पश्चिमी विक्षोभ या फिर बोलते हैं पछुआ पवने। और इन्हें अपनी आर्द्रता भूमध्य सागर, कैस्पियन सागर और काला सागर से प्राप्त होती है, और इसे लोकल भाषा में मावठ भी कहा जाता है। कुछ इंपॉर्टेंट बारिश, आम्र वर्षा आम की फसल के लिए होती है, फूलों वाली बौछार कहवा के फूल खिलने लगते हैं, काल बैसाखी या बोर्डोई चीला असम और पश्चिम बंगाल में चाय, चावल और पटसन के लिए जानी जाती है, चेरी ब्लॉसम कर्नाटक में, मानसूनी वर्षा खरीफ की फसल के लिए, पश्चिमी विक्षोभ रबी की फसल के लिए, पश्चिमी विक्षोभ शीतकालीन वर्षा, मानसूनी वर्षा ग्रीष्मकालीन होती है। नेक्स्ट है मृदा।
मृदा में अगर देखा जाए तो भारत में अगर देखा जाए मृदा की बात करें तो भारत में कुल आठ प्रकार की मृदा मिलती है। अब मृदा के अध्ययन को क्या बोलते हैं? पेडोलॉजी बोलते हैं। मृदा की अम्लता कम करने के लिए क्या मिलाया जाता है? चूना। और क्षारीयता कम करने के लिए मिलाया जाता है जिप्सम। आप इसे कंफ्यूजन को दूर कर सकते हैं आमचूर पाउडर से। तो अगर देखा अम्लीयता है तो चूना है और बाकी अगर जिप्सम है तो क्षारीयता है। अच्छी मिट्टी कौन सी होती है? जिसकी पीएच वैल्यू लगभग छः से सात हो। अब आपको एक ट्रिक याद रखनी है, जल है तो कल है, क्योंकि यही पूछी भी जाती है, जा से जलोढ़, ला से लाल और का से काली। तो ये भारत की तीन प्रमुख मृदा हैं, पहली, दूसरी और तीसरी। तो ये आपको याद रखना है। तो ये तीनों ही मृदा पूछ लिया जाता है कि भारत की पहली, दूसरी, तीसरी। बाकी अब इनकी कुछ खास बातें विशेष। पहली है जलोढ़ मृदा, जिसे कांप या कछारी मृदा कहते हैं। और कांप या कछारी मृदा का जो एग्जाम्पल है वो है बांगर और खादर। बांगर में अगर हम देखें तो बांगर को बोलते हैं प्राचीन जलोढ़ मृदा। और अगर बात आती है, अगर देखा जाए इसी में आपको रेह, कलर, भूड़ या उत्खात भूमि देखने को मिलती है। और इसी में अगर हम बात करें खादर की तो खादर को बोलते हैं नवीन जलोढ़ मृदा। तो बांगर और खादर किसके एग्जाम्पल हैं? तो ये दोनों जलोढ़ मृदा के एग्जाम्पल हैं। नेक्स्ट है हमारी लाल पीली मृदा। लाल या पीली मृदा, इसका जो लाल या पीला रंग होता है वो होता है आयरन ऑक्साइड या फेरिक ऑक्साइड या F ई ओ टू के कारण। तो लाल या पीली मृदा किस कारण होती है? Iron oxide. नेक्स्ट आती है काली मृदा। काली मृदा इसके नाम ही बड़े इंपॉर्टेंट हैं। काली कह लो या कपास की खेती के कारण कपासी, या रेगुर भी बोलते हैं, चरनोजम भी बोलते हैं, स्वतः जुताई वाली भी बोलते हैं, ट्रॉपिकल ब्लैक अर्थ भी बोलते हैं। अब ये स्टार्टिंग की तीन तो बहुत ही ज़्यादा मेन है। नेक्स्ट उसमें आते हैं फिर हमारी लैटेराइट मृदा। लैटेराइट जो मृदा है ये वहाँ मिलती है जहाँ उच्च तापमान होता है और उच्च आर्द्रता होती है, जैसे कि केरल, पश्चिमी घाट या मासिनराम वगैरह, और ये मसालों के लिए सबसे ज़्यादा उपयोगी होती है। फिर पर्वतीय मृदा होती है, मरुस्थलीय मृदा होती है। लवणीय मृदा सबसे ज़्यादा कहाँ पाई जाती है? गुजरात में। पीट या डेल्टाई मृदा, जहाँ पर ताज़ा और प्लस खारा पानी मिलता है वहाँ पर आपको देखने को मिलेगी पीट मृदा, और ये सबसे अच्छी मैंग्रोव वनस्पति के लिए होती है। फिर आता है कुछ प्राकृतिक वनस्पतियाँ। प्राकृतिक वनस्पतियाँ जैसे उष्णकटिबंधीय सदाबहार वनस्पति, जहाँ 250 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा होती है, जैसे एग्जाम्पल अबानू, सेबोनी, महोगनी, रोजवुड, रबर, सिनकोना, बांस आदि। और सिनकोना से अगर देखा जाए, सिनकोना की छाल से बनता है कुनैन, और कुनैन होती है मलेरिया की दवाई। नेक्स्ट आता है अर्ध सदाबहार वनस्पति, जहाँ 200 से 250 सेंटीमीटर तक वर्षा होती है, जैसे साइडर, होलक, कैल। उष्ण कटिबंधीय आर्द्र पर्णपाती वनस्पति, जहाँ 100 से 200 सेंटीमीटर तक वर्षा होती है, जैसे सागौन, टीक, शाल, शीशम, चंदन, अर्जुन, शहतूत आदि।
शुष्क पर्णपाती वनस्पति या उष्णकटिबंधीय सवाना, जहाँ 70 से 100 सेंटीमीटर तक बारिश होती है। एग्जाम्पल के लिए जैसे तेंदू, पलाश, अमलतास, बेल, खैर आदि। तो खैर की जो लकड़ी होती है उससे बनता है कत्था, तो ये आपको याद रखना है। और तेंदू के पत्तों से अगर देखा जाए बीड़ी बनाई जाती है, तो तेंदू और खैर। शुष्क कटीली वनस्पति जहाँ 70 सेंटीमीटर से कम बारिश होती है वहाँ होती है शुष्क कटीली। एग्जाम्पल के लिए जैसे खजूर और बबूल। और सवाना वनस्पति जहाँ 40 से 60 सेंटीमीटर तक वर्षा होती है वहाँ छोटे वृक्ष जो घास होती है उसे सवाना वनस्पति कहते हैं। नेक्स्ट आता है मरुस्थलीय, जहाँ 50 सेंटीमीटर से बारिश कम होती है, जैसे एग्जाम्पल के लिए नागफनी। ज्वारीय वनस्पति या डेल्टा या मैंग्रोव वनस्पति, जहाँ ताज़ा और खारा पानी का उचित मिश्रण होता है वहाँ आपको ज्वारीय या डेल्टाई या मैंग्रोव वनस्पति मिलती है। मैंग्रोव, सुंदरी या केवड़ा। और मैंग्रोव का बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, यही पूछा भी जाता है, मैंग्रोव की जड़ें गुरुत्वाकर्षण के विपरीत कार्य करती हैं या बढ़ती हैं। नोट एग्जाम्पल में अगर देखा जाए कुछ इंपॉर्टेंट बातें, उष्णकटिबंधीय सदाबहार वनस्पति को सदाबहार, सदापर्णी या वर्षावन भी कहते हैं। उष्णकटिबंधीय वनों की उत्पादकता सर्वाधिक होती है। अंडमान निकोबार उष्णकटिबंधीय सदाबहार वनस्पतियों का घर कहलाता है। पश्चिमी घाट केरल में इन्हें सोलाश वन या सोलह घास के मैदान कहा जाता है। पलाश या ब्यूटिया मोनोस्पर्मा को जंगल की आग कहते हैं। यह उत्तर प्रदेश एवं झारखंड का राजकीय पुष्प है। खैर की लकड़ी से कत्था बनता है। सिनकोना से मलेरिया की दवाई कुनैन बनती है। तेंदू के पत्ते से बीड़ी बनती है। यूकेलिप्टस को पारिस्थितिकी आतंकवादी कहा जाता है। नेक्स्ट है राष्ट्रीय वन नीति, ये उन्नीस सौ बावन में आई थी। इसके अनुसार देश के कुल भूभाग पे 33%, पर्वतों में 60% और मैदानों के 20% भाग पर वन होने चाहिए। भारत वन रिपोर्ट 2021 ये हर दो साल में आती है, अपनी ही श्रेणी की सत्रहवीं रिपोर्ट है। इसके अनुसार वर्तमान में 24.62% वन है। सबसे ज़्यादा मध्य प्रदेश, सबसे ज़्यादा घने वन या सघन वन अरुणाचल, सबसे ज़्यादा वन वृद्धि आंध्र प्रदेश और सबसे कम वन हरियाणा में है। तो ये आपको ध्यान रखना है वन नीति के अनुसार। नेक्स्ट कृषि, कृषि से इम्पोर्टेंट। कृषि की अगर बात करें तो खरीफ की फसल या ग्रीष्मकालीन फसलें, इसकी बुवाई होती है जून जुलाई में और कटाई होती है सितंबर अक्टूबर, यानी जब अपने यहाँ मानसून आता है तो मानसून का महीना जून के टाइम। प्रमुख फसलें धान, सोयाबीन, अरहर, तेल, मूंग, उड़द, लोबिया, ज्वार, रागी, बाजरा, मूंगफली, तंबाकू, कपास आदि। रबी की फसल या शीतकालीन जो जाड़ों में लगती है और बुवाई जब इधर ये अक्टूबर में कट गई तो अक्टूबर नवंबर में लगेगी और इसकी कटाई अगर देखा अप्रैल मई में, यानी उधर होली के आसपास देखने को मिलती है। इसमें फसलें सरसों, आलू, मसूर, अलसी, राई आदि। जायद की फसलें, इन्हें मध्यवर्ती फसलें बोलते हैं कि रबी और खरीफ के बीच में होती हैं। इनकी बुवाई मार्च में होती है और कटाई जून में होती है, बारिश से पहले, और होली के बाद ये लगती हैं।
इनकी प्रमुख फसलों में जितनी भी बेल वाली फसलें होंगी, खीरा, ककड़ी, तरबूज, खरबूज, करेला आदि। विश्व का पहला जैविक देश क्यूबा, भारत का पहला जैविक राज्य सिक्किम, भारत का पहला जैविक कृषि वाला केंद्र शासित राज्य लक्षद्वीप। तो ये नाम आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है, और लक्षद्वीप वाला तो आजकल सबसे ज़्यादा पूछा जा रहा है। नेक्स्ट है हमारा कुछ कृषि है अलग अलग। सेरीकल्चर यह है रेशम के लिए, एपीकल्चर मधुमक्खी के लिए, विटीकल्चर अंगूर के लिए, फ्लोरिकल्चर फूलों के लिए, वो और हमारा वर्मीकल्चर केचुए के लिए, पोमीकल्चर फलों का उत्पादन, पिसीकल्चर मछली के लिए, ओलेरीकल्चर सब्जियों का, हॉर्टिकल्चर बागवानी, एरोपोनिक्स हवा में पौधे उगाना, हाइड्रोपोनिक्स जल में कृषि या जल में पौधे उगाना। अब कुछ आती हैं प्रमुख क्रांतियाँ, जैसे हरित क्रांति खाद्यान्न उत्पादन, श्वेत क्रांति दुग्ध उत्पादन, नीली क्रांति मत्स्य उत्पादन, भूरी क्रांति कोको उत्पादन, रजत क्रांति अंडा या कुक्कुट उत्पादन, पीली क्रांति तिलहन, लाल क्रांति टमाटर या मांस, गुलाबी क्रांति झींगा मछली या प्याज, बादामी क्रांति मसाला, सुनहरी क्रांति फल एवं शहद, गोल क्रांति आलू, सदाबहार क्रांति जैविक खेती, रजत रेशा क्रांति कपास, सुनहरा रेशा क्रांति जूट, सैफरॉन क्रांति केसर, ग्रे या स्लेटी क्रांति उर्वरक, हरित सोना क्रांति बांस, मूक क्रांति मोटा अनाज, परामनी क्रांति भिंडी, इंद्रधनुष्य क्रांति सभी क्षेत्र। इसके अलावा अगर देखा जाए तो हमारी हरित क्रांति 2.0 चल रही है। तो हरित क्रांति अगर देखा जाए 2.0 जो है वो जैविक खेती को बढ़ावा देने की बात करती है। और हरित क्रांति के जनक कौन है? एम एस स्वामीनाथन। और विश्व में कौन है? नॉर्मन बोरलॉग। और नॉर्मन बोरलॉग को शांति का नोबेल पुरस्कार भी मिला था, तो ये ध्यान रखना है। ये कुछ हमारे संस्थान हैं। दलहन अनुसंधान का है कानपुर में, चावल शोध संस्थान कटक में, राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान करनाल में, भारतीय गन्ना अनुसंधान लखनऊ में, तंबाकू अनुसंधान राजमुंद्री, आलू अनुसंधान शिमला, सब्जी अनुसंधान बनारस और शुष्क बागवानी संस्थान बीकानेर में। नेक्स्ट आता है सिंचाई की बात आती है। वृहद सिंचाई योजना 10 हेक्टेयर से अधिक भूमि, मध्यम सिंचाई 2 से 10 हेक्टेयर के बीच में, लघु सिंचाई योजना 2 हेक्टेयर। अब एक तो भारत की बात आती है और एक आती है नॉर्थ india और एक आती है साउथ india. भारत में सबसे ज़्यादा नलकूपों द्वारा होती है, साउथ नॉर्थ india में भी नलकूपों द्वारा होती है और साउथ india में तालाबों द्वारा सबसे ज़्यादा सिंचाई होती है। तो भारत में सर्वाधिक सिंचाई सिंचाई कुएं एवं नलकूपों द्वारा, उत्तर भारत में नलकूप, दक्षिण भारत में तालाब। नहर सिंचाई भारत में सिंचाई का दूसरा प्रमुख साधन है। भारत में सर्वाधिक तालाब तमिलनाडु में है। टपक सिंचाई, बूंद सिंचाई या ड्रिप सिंचाई इसराइल की देन है। हरियाली योजना का संबंध जल प्रबंधन से है। फर्टिगेशन तकनीक में उर्वरकों को जल के साथ मिलाकर सिंचाई की जाती है। भारत में सीमांत किसानों की संख्या सर्वाधिक है, तो ये आपको याद रखना है सीमांत किसान की। भारत में सबसे ज़्यादा कौन से किसान है? सीमांत किसान।
नेक्स्ट आता है उद्योग। तो उद्योग में भारत का कार्टनोपोलिस मुंबई, भारत का मैनचेस्टर अहमदाबाद, पूर्व का बोस्टन अहमदाबाद, ये सूती वस्त्र के लिए अहमदाबाद, दक्षिण भारत का मैनचेस्टर कोयम्बटूर, उत्तर भारत का मैनचेस्टर कानपुर। पश्मीना ऊन प्राप्त होती है बकरी से, अंगोरा ऊन प्राप्त होती है खरगोश से। सबसे ज़्यादा चीनी के कारखाने महाराष्ट्र, सबसे ज़्यादा गन्ने का उत्पादन यूपी में। भारत में अखबारी कागज़ की पहली मिल मध्य प्रदेश के नेपानगर में। फुटलूज उद्योग सॉफ्टवेयर उद्योग है। फुटलूज उद्योग जिसमें आपको किसी भी संसाधन की आवश्यकता नहीं पड़ती, ऐसे उद्योग फुटलूज उद्योग कहलाते हैं, जैसे आपका सॉफ्टवेयर उद्योग। नेक्स्ट है सड़क परिवहन। सड़क परिवहन के मामले में भारत विश्व का दूसरा सबसे बड़ा सड़क नेटवर्क है। राष्ट्रीय राजमार्गों की लंबाई में महाराष्ट्र सबसे आगे है और उसके बाद उत्तर प्रदेश दूसरे नंबर पे। प्रोजेक्ट हीरक, महाराष्ट्र के नक्सल इलाकों में जो सड़क निर्माण हो रहा है उसको नाम दिया गया प्रोजेक्ट हीरक। प्रोजेक्ट वीकन जम्मू कश्मीर की जीवन रेखा। जम्मू कश्मीर ठंड के समय बर्फ़ पड़ती है तो रास्ते बंद हो जाते हैं, उन्हीं रास्तों को खुला रखने का काम करती है बीआरओ, तो उसी को नाम दिया गया प्रोजेक्ट बीकन जम्मू कश्मीर की जीवन रेखा। प्रोजेक्ट दंतक भूटान में सड़क निर्माण कार्य, और अभी इसकी जो महिला थी एक अध्यक्ष बनाई गई थी तो उनका नाम था सुरभि जखमोला, तो प्रोजेक्ट दंतक भूटान से संबंधित है। स्वर्णिम चतुर्भुज योजना, चार महानगर दिल्ली, मुंबई, चेन्नई और कोलकाता, इन चारों को जोड़ा जाएगा आपस में और दो गलियारे बनेंगे, पूर्व पश्चिम सिलचर से पोरबंदर यानी इधर से इधर तक हमारा, और दूसरा अगर देखा उत्तर से दक्षिण यानी श्रीनगर से आपका कन्याकुमारी तक, और दोनों गलियारे जहाँ काट रहे हैं एक दूसरे को वो कौन सी जगह है, वो है झांसी। ग्रीन बफर का संबंध ध्वनि प्रदूषण से है। नेक्स्ट है भारतमाला। भारतमाला परियोजना, इस योजना में भारत के जितने भी स्थलीय राज्य हैं उन्हें तटीय राज्य और उनके बंदरगाहों से जोड़ा जाएगा, यानी भारत में जितने अगर देखा जाए ये राज्य हैं ये सब आपस में जोड़े जाएंगे तो ये एक माला के रूप में दिखाई देंगे, तो इसीलिए इसको बोला है भारतमाला परियोजना, और ये भारत की सबसे बड़ी सड़क परियोजना है। सेतु समुद्रम, भारत के जितने भी राष्ट्रीय राजमार्ग हैं उन सभी को रेलवे क्रॉसिंग मुक्त किया जाएगा और उन सब पर फ्लाईओवर बनेगा, उसी को नाम दिया गया है सेतु समुद्रम। प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना ये 25 दिसंबर 2000 को शुरू हुई थी। नेक्स्ट है रेल परिवहन। भारत की पहली ट्रेन 1853 में मुंबई से ठाणे के मध्य चलाई गई। गुजरात पहला ऐसा मॉडल है जहां ट्रिपल पी मॉडल पर रेलवे ट्रैक बनाया जा रहा है। अब जैसे ट्रिपल पी की बात करें तो पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप मॉडल, तो ये ट्रिपल पी मॉडल कहलाता है। भारत की सबसे लंबी मालगाड़ी super Vasuki. Dedicated freight corridor का संबंध रेलवे की माल ढुलाई से है। रेलवे में वर्तमान में कुल 18 जोन है। पहली मेट्रो जो चलाई गई थी वो कोलकाता में चलाई गई थी। भारत की पहली वाटर मेट्रो केरल के कोच्चि में। भारत की पहली अंडर वाटर मेट्रो कोलकाता के हुगली नदी के नीचे। भारत में पहली बुलेट ट्रेन मुंबई से अहमदाबाद तक, जिसके लिए भारत और जापान के बीच समझौता हुआ है, और दूसरी चलेगी दिल्ली से बनारस। पहला बुलेट ट्रेन स्टेशन कहाँ है? सूरत में बनकर तैयार हुआ। गांधीनगर एक ऐसा स्टेशन है जो पूर्णतः महिलाओं द्वारा संचालित है और इसको जो दर्जा दिया गया है वो दिया गया है ऑल वुमेन स्टेशन का। देश की सबसे लंबी ट्रेन विवेक एक्सप्रेस है जो डिब्रूगढ़ से कन्याकुमारी चलती है। भारत का सबसे लंबा प्लेटफॉर्म कर्नाटक का हुबली है, उसमें स्टेशन का नाम भी आपको याद रखना है सिद्धारूढ़ा। तो सिद्धारूढ़ा अगर देखा जाए स्टेशन का नाम है। भारत की सबसे तेज चलने वाली ट्रेन गतिमान एक्सप्रेस, रामायण एक्सप्रेस भगवान राम के स्थलों से संबंधित, राम सेतु एक्सप्रेस तमिलनाडु के मंदिरों के लिए, समानता एक्सप्रेस बी आर अंबेडकर की स्मृति में चलाई जा रही है। तो ये कुछ रेल परिवहन से संबंधित इंपॉर्टेंट बातें। अब इसमें एक इंपॉर्टेंट कोंकण रेल परियोजना, यह परियोजना महाराष्ट्र में सर्वाधिक, गोवा में सबसे कम तथा कर्नाटक में है। यह पश्चिमी घाट को जोड़ने का काम करती है। तो पश्चिमी घाट पर हमारा गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक और केरल है। इनमें आप ऊपर से गुजरात छोड़ देना और नीचे से केरल छोड़ देना, बाकी इन तीनों में ये परियोजना है कोंकण परियोजना। तो गुजरात में कोंकणी बोली जाती है, तो उसी से आप आइडिया लगा लेना गुजरात के यानी पश्चिमी घाट पर है ये, और सबसे ज़्यादा महाराष्ट्र में, सबसे कम गोवा में है। तो इन तीन राज्यों में ये है जो पश्चिमी घाट को जोड़ने का कार्य करती है। नेक्स्ट है फिर हमारा जल परिवहन। राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या एक गंगा नदी पर इलाहाबाद से हल्दिया तक है। ये 1620 किलोमीटर का है, इसीलिए ये भारत का सबसे बड़ा है। तो ये उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड और पश्चिम बंगाल चार राज्यों में। राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या दो ब्रह्मपुत्र नदी पर सदिया से धुबरी तक है। सेतु समुद्रम परियोजना, इसके अंतर्गत अगर देखा जाए बंगाल की खाड़ी को अरब सागर से जोड़ा जाएगा। तो ये जो श्रीलंका वाला पोर्शन है, ये जो राम सेतु से जुड़ा हुआ है, तो इस साइड है पाक की खाड़ी और इस साइड है मन्नार की खाड़ी। इस साइड हमारा अरब सागर और इस साइड है हमारा बंगाल की खाड़ी। तो इस राम सेतु को तोड़कर पाक की खाड़ी या मन्नार की खाड़ी को जोड़ा जाएगा या अरब सागर और बंगाल की खाड़ी को जोड़ा जाएगा। अब इसके पीछे इस समय विवाद चल रहा है, क्यों? क्योंकि राम सेतु धार्मिक रूप से लोगों की भावनाओं से जुड़ा हुआ है और अगर ये टूटेगा तो धार्मिक भावनाओं को नुकसान होगा। दूसरा, यहाँ पर मछुआरों की दिक्कत है क्योंकि वो यहाँ पर उथले पानी में मछलियाँ आती हैं, अगर यहाँ खुदाई होगी तो मछलियाँ आनी बंद हो जाएंगी, तो मछुआरों को दिक्कत होगी। और तीसरी दिक्कत यहाँ चल रही है पर्यावरण वालों को, क्योंकि प्रवाल भित्ति या कोरल रीफ पर्यावरण के लिए बड़ी उपयोगी होती है और अगर यहाँ खुदाई होगी तो उसको भी नुकसान होगा, तो इसीलिए ये अभी विवादों में चल रही है सेतु समुद्रम। नेक्स्ट है सागरमाला, देश के सभी प्रमुख बंदरगाहों को आपस में जोड़ा जाएगा, यानी जितने भी गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, केरल, कर्नाटक, ये जितने भी हमारे बंदरगाह होंगे इन सबको आपस में जोड़ा जाएगा। तो ये भी हमारी माला के रूप में आएगी और ये हिस्सा कहलाएगा सागरमाला परियोजना।
नेक्स्ट है भारत के प्रमुख बंदरगाह कांडला है, पंडित दीनदयाल उपाध्याय, ये गुजरात में देखने को मिलेगा। जवाहरलाल नेहरू या न्हावा शेवा नवी मुंबई में, इसके अलावा मुंबई बंदरगाह, ये भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह है। नेक्स्ट है मारमोगा बंदरगाह, जुआरी नदी गोवा में है और ये भारत का ज्वारीय बंदरगाह है सबसे बड़ा। न्यू मैंगलोर बंदरगाह कर्नाटक में है। कोचीन बंदरगाह वेमनाथ झील में केरल के तट पर है और ये भारत का सबसे बड़ा शिपयार्ड भी है। नेक्स्ट है कोलकाता बंदरगाह, इसका नाम कोलकाता वाले का जो नाम हो गया है इसका नाम हो गया श्यामा प्रसाद मुखर्जी। तो ये नाम भी आपको याद रखना है, श्यामा प्रसाद मुखर्जी इसका नया नाम हो गया और ये हुगली नदी के तट पर है। पारादीप बंदरगाह उड़ीसा के तट पर है। विशाखापट्टनम बंदरगाह आंध्र प्रदेश में है, ये हमारा सबसे गहरा बंदरगाह है। तूतीकोरिन बंदरगाह मन्नार की खाड़ी में तमिलनाडु में। चेन्नई बंदरगाह तमिलनाडु में है। एनोर बंदरगाह तमिलनाडु में है। तो ये हमारे कुछ बंदरगाह हैं जो इंपॉर्टेंट है, पेपर में अक्सर पूछे जाते हैं। नेक्स्ट है हमारा अगला भारत के प्रमुख हवाई अड्डे। इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा पालम नई दिल्ली, छत्रपति शिवाजी हवाई अड्डा सांताक्रूज मुंबई, नेताजी सुभाष चंद्र बोस हवाई अड्डा दमदम कोलकाता, मीनाम्बकम हवाई अड्डा चेन्नई, जयप्रकाश नारायण अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा पटना, चौधरी चरण सिंह या अमोसी एयरपोर्ट लखनऊ, लाल बहादुर शास्त्री या बाबतपुर एयरपोर्ट बनारस, श्री गुरु रामदास जी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा अमृतसर, डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा नागपुर, बागडोगरा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा सिलीगुड़ी, वीर सावरकर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा पोर्ट ब्लेयर, राजीव गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा हैदराबाद, गोपीनाथ बोरदोलोई अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा गुवाहाटी, डाबोलिम हवाई अड्डा गोवा। इसमें अगर देखा जाए एक आपको याद रखना है कैंपगौड़ा, कैंपगौड़ा एयरपोर्ट जो है तो ये भारत का सबसे अगर देखा जाए स्वच्छ एयरपोर्ट है कैंपगौड़ा एयरपोर्ट, और ये आपका है बेंगलोर में, और यहीं पर एक स्टैचू लगा है, स्टैचू ऑफ प्रॉस्पेरिटी। इसके अलावा भारत का पहला ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट है जेवर वाला या आपका नोएडा वाला, भारत का पहला। भारत का अगर देखा जाए पहला कार्बन न्यूट्रल वाला कौन सा है तो वो है लेह लद्दाख वाला, और भारत का पहला अक्षय ऊर्जा से चलने वाला तो दिल्ली का इंदिरा गांधी वाला। तो ये कुछ प्रमुख हवाई अड्डे हैं जो आपको याद रखने हैं। तो गाइस ये था हमारा पूरा कंप्लीट indian Geography, और इस वीडियो को आप एग्ज़ाम से पहले ज़रूर देखें, और अगर आपको कोई भी अगर डाउट आता है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। और गाइज़ अगर ये शॉर्ट नोट्स में ही पूरा indian Geography है तो आप इसके शॉर्ट नोट्स भी बना सकते हैं और कभी भी पेपर के टाइम पे आप रिवाइज़ करते हैं, कर सकते हैं इसे बड़े आराम से। और गाइज़ अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर करें जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके, ताकि हमें भी और ज़्यादा मोटिवेशन आए। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इसी तरह की आपको शॉर्ट नोट्स वाली वीडियो मिलते रहेंगे। Thank you guys, thanks for watching.